हेलो हेलो हेलो, क्या मेरी आवाज सभी बच्चों को आ रही है? क्या मैं दिखाई और सुनाई दे रहा हूं सभी को? Hello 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 hello, सभी लोग आवाज सुन पा रहे हैं? बता दो यार। ठीक है ठीक है, आवाज सभी को आ रही है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। थोड़ा सा टेक्निकल इशू की वजह से थोड़ा सा लेट स्टार्ट हुआ है। क्या लो आवाज है? क्या इसको मुंह में डाल लूं क्या मैं, क्या करूं इसका? <laughs> लो आवाज आ रही है, ऑडिबल विजिबल, ठीक है, चलो ओके। हाँ भाई, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं ELECTRICITY का मोस्ट अवेटेड पार्ट, जो कि आप लोग पता नहीं सदियों से पढ़ना <laughs> चाह रहे हो, है ना। छह महीने पहले हम लोगों ने कभी एक वन शॉट किया था ELECTRICITY का, है ना, जिस पर आज तक बच्चे उस पर कुछ कुछ कमेंट करते रहते हैं, व्यू आते रहते हैं उसके ऊपर, हम देखते रहते हैं उस पर बच्चों के कमेंट, है ना। तो न्यूमेरिकल की डिमांड जो थी वो वहीं से ही दिख गई थी हमको कि कमेंट ऐसे आ रहे थे कि भाई हाँ न्यूमेरिकल सेशन चाहिए होगा। लेकिन भाई यहाँ पर जो न्यूमेरिकल लिखा हुआ दिख रहा है आपको, तो इसको कहीं तुम एनसीईआरटी का सेशन तो नहीं समझ रहे? <laughs> ये एनसीईआरटी नहीं है भाई, ये पीवाईक्यू का भंडार है। आज पीवाईक्यूज का भंडार लेकर के आया हूं मैं आपके आगे, और वो भी 2012-13 से लेकर के और 20 तक के जितने भी क्वेश्चन ELECTRICITY के अंदर आए हैं। देखो हर साल तीन या चार क्वेश्चन ELECTRICITY के देखने को मिलते हैं, है ना, तीन या चार ELECTRICITY क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो वो सारे इकट्ठे करके ले आए, लगभग 40 के करीब क्वेश्चन है मेरे पास, 40 से थोड़े से ज्यादा है, 40 टू 50 के बीच में होंगे, मैंने देखे नहीं ढंग से, ठीक है। लेकिन कम पढ़ रहे थे तो और बोर्ड्स के भी क्वेश्चन लेकर के आया हूं, जैसे मध्य प्रदेश बोर्ड है, वेस्ट बंगाल बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, हरियाणा बोर्ड है, इनके भी क्वेश्चन मैं कुछ लेकर के आया हूं जो कुछ कुछ रेलेवेंस रखते हैं cbse के साथ, ठीक है। तो भाई इसको आप न्यूमेरिकल का सेशन समझने की गलती मत कर देना भाई, ठीक है ना। <laughs> ये न्यूमेरिकल का सेशन नहीं है, ये सेशन है पीवाईक्यू का, Previous Year Questions का भंडार है आज, ठीक है ना। ऑब्वियसली चैप्टर ही पूरा न्यूमेरिकल बेस्ड है तो न्यूमेरिकल पार्ट तो रहेगा ही ज्यादा, है ना, लेकिन कुछ कुछ थ्योरी की बातें भी रहेंगी जो कि न्यूमेरिकल से कहीं ना कहीं जुड़ती हैं, ठीक है जी।
तो ये सेशन इनफ है, मोर देन सफिशिएंट है कि अगर आप ये सारे क्वेश्चन कर पा रहे हो तो बोर्ड के अंदर एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आप हिला ना पाओ, आराम से सारे क्वेश्चन हिल जाएंगे, है ना। इसके बाद आप सैंपल पेपर भी ट्राई कर सकते हो, बहुत सारे बच्चों ने ट्राई किया भी है, बहुत सारे बच्चों को मुश्किल लगा है वो सैंपल पेपर। हम लोग सैंपल पेपर का डिस्कशन लेकर के बहुत जल्द आने वाले हैं, जैसे ही हम लोग अपने सिलेबस की तरफ, कंप्लीशन की तरफ चलते हैं, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन मैम कराते हैं, आवर एनवायरमेंट आपका हो चुका है, ठीक है ना, मैग्नेटिज्म मैंने करा दिया, ELECTRICITY मैंने करा दिया है। तो जैसे ही अपन सिलेबस कंप्लीशन की तरफ जाते हैं, हम आपके लिए सैंपल पेपर का डिस्कशन भी लेकर के आएंगे, जैसा हमने पहले किया था लाइव टर्म वन के अंदर, ऐसे same to same term two के अंदर भी रहेगा, ठीक है। ओके, करें स्टार्ट, चलिए स्टार्ट करते हैं। बच्चे कह रहे हैं कि स्टार्ट किया जाए, ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और हालचाल बढ़िया सबके, सब ठीक हो? नहीं मेरा बर्थडे बर्थडे कोई नहीं है भाई, ठीक है ना। हाँ तो फिर से बोल रहा हूं लास्ट बार के न्यूमेरिकल लिखा देख के इसको कहीं एनसीईआरटी का सेशन समझने की गलती मत कर लेना भाई, <laughs> ठीक है ना, पीवाईक्यू का भंडार है ये, <laughs> ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग यार। अच्छा आ, कुछ बच्चे ऐसा भी हो सकता है जो नए आए हों, तो मैं उनको बता दूं कि हम लोग तीन बार ऑलमोस्ट पढ़ा चुके हैं। WARRIOR में एक बार पढ़ा दिया है हम लोगों ने ELECTRICITY को वन शॉट के अंदर, ठीक है, लगभग छह महीने पहले का आप देख सकते हो, यहाँ इसको पढ़ा दिया गया है। कुछ बच्चे डिटेल में देखना चाहते हैं अगर सेशन को, ठीक है ना, कोई अगर डिटेल में इसको देखना चाहता है तो ELECTRICITY का पुराना वाला जो उड़ान था वो ऑलरेडी अवेलेबल है यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट, तो वहां से आप देख सकते हो, इसको कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। और एक lecture तो ये, इसके अलावा पांच lecture हो रहे हैं इसके साथ, ठीक है ना, तो टोटल छह Lectures की सीरीज थी ये ऑलरेडी, इसको बच्चे बहुत सारे देख रहे हैं, आगे भी देख लेंगे, कोई बात नहीं, है ना। और एक ये सेशन भी लिया था ELECTRICITY का वन शॉट, जो कि रिविजन था, रिवीजन था लगभग आप देख सकते हो डेढ़ घंटा, एक सवा घंटे के अंदर मैंने रिवीजन करवाया था, तो रिवीजन भी आप देख सकते हो, है ना, आपकी मर्जी है, मतलब जिस भी तरीके आप जिस भी स्टेट पर हो, आप जैसी भी प्रिपरेशन पर हो, उस हिसाब से आप देख सकते हो सेशंस को, ठीक है ना। अगर कंप्लीट देखना चाहते हो तो इसके साथ पांच वीडियोस और मिल जाएंगी आपको प्लेलिस्ट के अंदर, और अदरवाइज WARRIOR के अंदर ही ELECTRICITY इन वन शॉट पढ़ा दिया ऑलरेडी मैंने, ठीक है। और ELECTRICITY in one shot revision के लिए भी पढ़ाया गया था, काफी टाइम हो गया इसको भी, दस महीने नौ महीने लगभग हो गए हैं पढ़ाए हुए, ठीक है ना, अप्रैल के आसपास पढ़ाया था इसको मैंने, तो वो भी आप देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। बाकी उड़ान रिलोडेड वाले जो बच्चे हैं अपने, है ना, जो उड़ान भर रहे हैं, उनको यहाँ कुछ देखने की जरूरत नहीं है, उनके लिए ऑलरेडी बहुत ज्यादा डिटेल में और बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ, डीएचएस के साथ बहुत सारी चीजें उपलब्ध हैं ऑलरेडी उड़ान रिलोडेड बैच के अंदर, टर्म वन में भी और टर्म टू में भी। तो चॉइसेस ही चॉइसेस है भाई उड़ान वालों के पास, तो पांच पांच जगह से देख सकते हो आप वीडियो। सेम चीज ही पढ़ाता हूँ यार, मैं नहीं पढ़ाया और तो कोई नहीं आया पढ़ाने के लिए, है ना, तो सेम ही चीजें आपको मिलने वाली है, है ना। <clears throat> तो चलें फिर करें स्टार्ट।
क्या बोल रहे हो तुम लोग यार, कैमरा सही नहीं है क्यों? क्या हो गया कैमरे को? कैमरा एकदम ओके है, कैमरा इज टिल्टेड। हाँ थोड़ा सा है तो क्या दिक्कत है, कोई बात नहीं, क्वेश्चन थोड़ा सा ऐसे दिखेगा, तुम, तुम गर्दन ऐसे कर लेना, क्या दिक्कत हो गई, <laughs> है ना। चलें क-, चलें करें स्टार्ट। हाँ मैग्नेटिज्म का भी ऐसे ही आएगा बेटा, ठीक है ना, इसके बाद मैग्नेटिज्म का भी आएगा सेशन, ठीक है। अबे अगर कैमरा टिल्टेड है तुम गर्दन टिल्ट कर लो थोड़ी सी, इसमें क्या है यार, कैमरा इज टिल्टेड। <laughs> अरे यार तुम भी कैसी कैसी नाराजगियां बताते हो मुझको यार। चलो हाँ जी, ये पहला क्वेश्चन आया। अच्छा भाई एक बार मैं बोल दूं भाई, अगर किसी ने ये बोला कि क्वेश्चन हलवे हैं तो ये मेरी ही नहीं है भाई, मैंने नहीं बनाए क्वेश्चन। आप देख सकते हो cbse क्वेश्चन होंगे या वेस्ट बंगाल के या यूपी के या बिहार के या एमपी के, यहाँ कुछ ना कुछ लिखा हुआ आपको मिल जाएगा, क्योंकि सारे प्रीवियस ईयर सेशन है भाई, ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर ही है, ठीक है। तो ये मत बोलना क्वेश्चन हलवा है, हलवा है तो हलवाई आते होंगे फिर भाई, बोर्ड में हलवाई आते होंगे फिर, है ना। तो ये क्या बोल रहा है कि define kilowatt hour, kilowatt hour को डिफाइन करो, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन के लिए आप सिंपली ये बात बता सकते हो कि किलोवाट आवर जो है ये कमर्शियल यूनिट होती है एनर्जी की, ठीक है ना। नाइन्थ क्लास में पढ़ी थी तो टेंथ में पढ़ी भी नहीं भाई, टेंथ में तो बस इसको चला दिया था आगे, एक्चुअली में तो नाइन्थ के अंदर पढ़ी जाती है, कमर्शियल यूनिट है एनर्जी की, ठीक है ना, कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी है ये, है ना, कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी है ये। और, और ये निकलती कैसे है, तो ये निकलती है एनर्जी के फॉर्मूले से। एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, पावर के टर्म्स में पावर इनटू टाइम, है ना, energy is equal to power multiplied by time, ठीक है। तो आपने यही लिखना है कि एक कमर्शियल यूनिट है एनर्जी की और इसको निकाला कैसे जाता है, energy is equal to power times the time से, ठीक है। और पावर की जो यूनिट रहती है वो जनरली तो वॉट रहती है, ऐसा यूनिट तो वॉट है। टाइम की जनरल यूनिट यानी ऐसा यूनिट जो है वो तो सेकंड्स है। ऐसे में एनर्जी की जो यूनिट बनती है वो तो जूल बनती है, लेकिन अगर वॉट की बड़ी यूनिट ले ली जाए यानी किलोवाट, किलोवाट ले ली जाए और सेकंड की बड़ी यूनिट यानी आर ले ली जाए तो ये बन जाती है के डब्ल्यू एच, है ना, किलोवाट आवर। देख सकते हो आप के डब्ल्यू एच किलोवाट आवर। तो के डब्ल्यू एच यानी किलोवाट आवर, और ये एनर्जी की ही एक यूनिट है, जैसे अन्य अन्य यूनिट होती है एनर्जी की, ठीक है ना। तो one unit, one commercial unit, one kilowatt hour, सब एक ही बात है, सब एक ही बात है, ठीक है। चलें फिर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, कोई टेंशन नहीं। एक बच्चा कह रहा है नींव पे भी लाइव आओ, नींव पे आया तो था मैं लाइव, डाउट सेशन लिया था नींव का लाइव, नींव पे लाइव आए तो थे, तुम नहीं आए।
<clears throat> चलो एक और क्वेश्चन देखो भाई, cbse 2016, मतलब देख रहे हो बोर्ड के क्वेश्चन है ये, ये सब बोर्ड के क्वेश्चन है। What potential difference is needed to send a current of 5 ampere through the electrical appliance having a resistance of 18 ohm. देखो भाई कहानी बहुत बड़ी बोलता है, है ना, कहानी तो बहुत बड़ी आएगी, लेकिन उस कहानी को आपने डिकोड करना मैथ्स पढ़ के। मैथ्स पकड़ो, इसकी क्या क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस कितना बोल रहा है, अच्छा निकालने के लिए बोल रहा है व्हाट पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस मेरे को पता नहीं। करंट कितना बोल रहा है, 5 एम्पियर बोल रहा है, ठीक है भाई, आई हो गया 5, आई हो गया 5 एम्पियर, ठीक है, रेजिस्टेंस कितनी बोल रहा है, 18 ओम बोल रहा है, है ना। तो कौन सा फॉर्मूला लगना चाहिए भाई यहां पर, बच्चा बच्चा जानता है, गली गली से आवाज आएगी कि यह फॉर्मूला लगाना चाहिए कौन सा, V is equal to I R यानी ओम्स लॉ, ठीक है ना। तो ऐसे लिखना सुंदर सुंदर, क्योंकि सब्जेक्टिव पेपर हो सकता है आपका, मैं नहीं कह रहा कि होगा ही, क्योंकि पेपर होना ना होना वो भी तो पक्का नहीं ना भाई, वैसे होंगे होंगे ऐसा लग रहा है होंगे, क्योंकि धीरे धीरे लॉकडाउन को रिलीज कर रहे हैं ये, है ना, तो होंगे, ठीक है। तो इसीलिए हाँ ऐसे सुंदर सुंदर लिखना है ना, बाय अप्लाइंग, है ना, ओम्स लॉ। हर बार नहीं लिखूंगा, शुरू शुरू में लिख रहा हूं, है ना, फिर मेरे को आलस आ जाएगा, मतलब फिर तुमको समझ में आ जाएगा, आलस नहीं आ जाएगा, समझ में आ जाएगा तुमको, ठीक है। V is equal to I R, I कितना है, 5 है, और ये अठारह, अठारह पंजे कितने होते हैं भाई, 90 होते हैं ना, 90 वोल्ट आंसर आ गया इसका। इस तरीके से क्वेश्चन वन वन मार्क के बनते हैं बोर्ड के अंदर। आगे बढ़ते हैं, एक और cbse 2015, तीन रजिस्टर दे रखे हैं 3 ओम के, तीन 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 ओम के तीन रजिस्टर दे रखे हैं, और बैटरी से जोड़ रखा है 3 वोल्ट की, as shown in the figure. Calculate the current drawn from the battery. तो भाई ये एक, एक नेक्स्ट लेवल पर चला गया अभी ये क्वेश्चन, है ना। तो क्या करना पड़ेगा आपको, आपको यहां पर टोटल आर निकालना पड़ेगा पहले तो। एक बार टोटल आर आ गया, वी दिया हुआ है, तो फिर ओम्स लॉ लगा करके हम आई निकाल लेंगे, करंट निकाल लेंगे, ठीक है ना। तो एक काम कर लेते हैं हम कि पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, सबसे पहले देखना बेटा, ये दोनों सीरीज में है, है ना, ये दोनों सीरीज में है, 3 और 3 सीरीज में है, तो 3 और 3 का सीरीज होता है 6। इसको मैं रीड्रॉ कर लेता हूं फटाफट से, क्योंकि ये मोस्टली बच्चों को आते हैं ऐसी चीजें, है ना। तो ये 3 और 3 मिलके क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा, तो मैं इसकी जगह पर 6 लिख लेता हूं, सिक्स, सिक्स ओम। और नीचे वाला 3 ओम तो आर थ्री है, इसको नहीं छेड़ा अभी तक मैंने, है ना, लेकिन ये है 3 ओम का, ओके। और ये जुड़ा हुआ है कितने वोल्ट से, 3 वोल्ट से जुड़ा हुआ है ये। अब इन दोनों को सॉल्व करने की बारी आई, 6 ओम और 3 ओम वालों को सॉल्व करने की बारी आई। इनको सॉल्व करने का क्या तरीका है, वैसे तो बच्चे उड़ान रिलोडेड वाले तो रटे हुए होंगे, 6 और 3 का आंसर होता है 2, 6 और 3 का आंसर होता है 2, है ना। जिन्होंने बैच में पढ़ा है उनको तो कई बार ये चीज देखी गई है, टेस्टों में दी गई है, डीएचए में दी गई है। 6 और 3 का आंसर होता है 2, तो 2 ओम, 2 ohm is the total resistance. और जिनको ये नहीं आता तो भाई ये करना पड़ेगा आपको one by six, one by three और यहाँ वन बाय are. छह और तीन का एलसीएम छह होता है, ये 1 हो गया, ये 2 हो गया, ये वन बाय are और ये हो गया तीन डिवाइड बाय छह, ये आ गया वन बाय टू, तो वन बाय आर आ गया वन बाय टू, यानी आर आ गया 2 ओम। तो इस तरीके से निकाल सकते हो, नहीं तो आप सीधा रट्टा मार लो, कोई दिक्कत नहीं। 6 और 3 का आंसर 2 आता है, ठीक है। तो 2 ओम आ गया। इसके बाद आपने क्या निकालना है, करंट निकालना है, तो निकालो भाई current, V is equal to I R लगा करके। V कितना है, 3 है, आई नहीं पता और आर है दो, ये कटेगा यहाँ पर डेढ़ आंसर आएगा। बहुत सारे बच्चे कमेंट में आंसर कर भी रहे हैं डेढ़ का, शाबाश, आशीर्वाद बहुत बहुत। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे, बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। अब पांच ओम का रेजिस्टर है जिसको कनेक्ट कर रखा है छह वोल्ट की बैटरी से, ठीक, बहुत बढ़िया। cbse 2015 देख रहे हो, मेरा नहीं बनाया, मेरा नहीं है क्वेश्चन ये, <laughs> उन्होंने दिए हैं भाई, तुम देखो, तुम जानो, बोर्ड वाले जाने, तुमने देना है, है ना पेपर, और इन्होंने पेपर बनाना है। अब तुम देख लो क्या लेवल है पीवाईक्यू का। सिक्स वोल्ट वोल्टेज है और पांच ओम का रेजिस्टेंस है, है ना। आपसे पूछ रहा है करंट निकालिए कितना होगा, तो मैंने डायग्राम तो बना लिया, इजीली निकल जाएगा। V is equal to I R करना है आपने, again I is equal to V by R करना है आपने। V कितना है छह है, R कितना है पांच है, कटेगा तो वन पॉइंट वन आ जाएगा, है ना, वन पॉइंट वन, वन पॉइंट टू, है ना, वन पॉइंट टू एम्पियर। तो करंट तो आ गया, है ना, करंट तो आ गया वन पॉइंट टू एम्पियर। तो ये फर्स्ट का आंसर हो गया। बच्चे कर भी रहे होंगे कमेंट में आंसर, यस फर्स्ट का आंसर है वन पॉइंट टू। तो ये फर्स्ट का हो गया। Energy dissipates as heat in ten seconds, तो सेकंड पार्ट आपने करना है, तो हीट निकालनी पड़ेगी। हीट निकालने के लिए बाबू क्या करेंगे, एच होता है आई स्क्वायर आर टी, है ना। किसी रेजिस्टेंस में से अगर आई करंट जा रहा हो तो formula H is equal to I square R T simply put करना है आपने। आई जो है वो one point two into one point two into R, R है पांच, है ना, और टाइम कितना है दस सेकंड, ठीक है। तो पॉइंट हटाया, टेन नीचे ले आते हैं, ये भी टेन नीचे ले आते हैं, टेन से टेन कट कर देते हैं। ये मैं क्यों ही कर रहा हूं, बारह पंजे साठ, बारह छिक बहत्तर, है ना, बहत्तर जूल आंसर आ गया। बहत्तर जूल है क्या? हाँ ठीक है। सेवन पॉइंट टू कैसे है यार, बहत्तर होगा, सेवेंटी टू। हाँ बहुत सारे बच्चे सेवेंटी टू कर रहे हैं, कुछ ने सेवन पॉइंट टू भी लिख रखा है, ठीक है। बहत्तर जूल, तो हीट आ गई भाई, ठीक है, हीट आ गई बहत्तर जूल, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शन, दोनों जो क्वेश्चन थे वो आपके सॉल्व हो गए। बढ़ते हैं आगे। ये देखो भाई cbse 2016 का question, power of a lamp is sixty watt, power दे रखी है साठ watt. Find the energy in the SI unit consumed by it in one second. Time दे रखा है एक सेकंड का, टाइम दे रखा है एक सेकंड का। एनर्जी होती है पावर इनटू टाइम, है ना। क्यों? क्योंकि पावर होती है एनर्जी अपॉन टाइम, है ना, पावर होती है एनर्जी अपॉन टाइम, तो एनर्जी होगी पावर इनटू टाइम। बच्चा बोल रहा है एक बार वापस बता दो किसको, एच के फॉर्मूले को। हीट का फॉर्मूला है बेटा I square R T, heat का formula I square R T. I की वैल्यू पुट करी वन पॉइंट टू, उसका स्क्वायर कर दिया तो वन पॉइंट टू को दो बार लिख दिया मैंने। फिर आर कितना है पांच ओम है और टाइम जो है वो दस सेकंड दे रखा है यहाँ पर। सब कुछ ऐसा यूनिट के अंदर पुट करना है तभी आंसर ऐसा यूनिट में आएगा। यहां पर सबसे ज्यादा गड़बड़ जो बच्चे करते हैं वो यूनिट में ही होती है और कहीं नहीं होगी, यूनिट में ही गड़बड़ होगी, ठीक है ना। तो आपको सारी चीजें एसआई में रखनी है ताकि एसआई में ही आपका आंसर निकल के आए। तो करंट एम्पियर में एसआई है, रेजिस्टेंस ओम में एसआई यूनिट है, टाइम जो होगा वो सेकंड में एसआई होता है, इसलिए एनर्जी भी जूल यानी एसआई में ही आएगी, ठीक है ना। तो ध्यान रखना इस चीज का, ओके।
हाँ तो पावर हो गया एनर्जी अपॉन टाइम। क्या क्वेश्चन है भाई ये, एनर्जी हो जाएगा पावर इनटू टाइम। पावर रखो 60 वॉट और टाइम रखो एक सेकंड, तो आंसर आ गया 60 जूल। ये एनर्जी निकल के आ गई 60 जूल, है ना। Find the energy in SI unit. SI unit में है तो आपको जूल में एनर्जी छोड़ के आनी है। ये क्वेश्चन आया हुआ है देखो बोर्ड के अंदर, मेरा बनाया क्वेश्चन नहीं है भाई, मुझे मत बोलना। Draw schematic diagram of a circuit consisting of a battery of पांच दो वोल्ट के सेल। पांच सेल है दो दो वोल्ट के, तो दिखा दो भाई पांच सेल, तीन चार पांच, ऐसे ऐसे जोड़ भी देना पीछे से इनको, ठीक है ना। ये two volt, two volt, two volt, two volt, two volt, दो दो वोल्ट के पांच सेल हैं। एक पांच ओम का रेजिस्टर, एक दस ओम का रेजिस्टर, एक पंद्रह ओम का रेजिस्टर कनेक्ट कर रखा है, ऑल इन सीरीज। कुछ नहीं, सर्किट डायग्राम बनाना है बस, जयराम जी की। प्लग की लगा दो आगे या पीछे, जहां मन करे वहां लगा दो, कोई दिक्कत नहीं। इधर लगा दो प्लग की, ये लग गई प्लग की, के के प्लग की बोल दो या यहाँ प्लग की ही लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। एक बात आपको मैंने बतानी है जो जरूरी है यहां पर, जो बच्चे करते नहीं है आलस में आकर के। आलस में क्या, या तो पता ही नहीं होता कि करना है, है ना, या फिर आलस इतना भरा होता है कूट कूट के, इनर्शिया नहीं चेंज करके राजी बच्चे अपना, है ना। तो, तो बच्चे क्या करते हैं कि इसको लेबल नहीं करते। आपको लेबल करना है। अगर डायग्राम बनाना आता है बायो में तो लेबल करते हो कि नहीं करते बताओ। ऐसे ही आपको यहां पर लेबल करना पड़ेगा इसको, ठीक है ना। जैसे ये प्लग की है तो यहां लिखो कि प्लग की है, ठीक है, यहां लिखो कि ये बैटरी है, ठीक है ना। तो सुंदर सुंदर काम करके आना, तभी प्रेजेंटेशन के भी नंबर जो होंगे वो ऐड होंगे, अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा तो मक्खन की तरह पेपर निकल जाएगा एग्जामिनर के हाथ से, चेकर के हाथ से, क्योंकि सब्जेक्टिव शीटों पर पेपर होने वाला है। अभी ये कोई ओएमआर मशीन तो चेक करने नहीं वाली, इंसान लोग चेक करने वाले, तो इंसानों को खुश करना आपको आना चाहिए, ठीक है। तो ये पांच ओम, दस ओम, पंद्रह ओम ऐसे दिखा देना आपने। फाइव ओम हो गया, ये दस ओम हो गया और ये पंद्रह ओम हो गया, ठीक है ना। बस इस तरीके से आपने दिखा देना है। ओके, बात समझ में आ गई? नहीं, दो वोल्ट पांच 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 करके दिखाने पड़ेंगे आपको, ठीक है। बड़े आगे, आज बहुत बच्चे हैं भाई, आज बहुत बच्चे। State Joule's law of heating, Joule's law of heating की स्टेटमेंट देखो cbse 2018 में पूछी हुई है। आओ देखो जरा, आओ देखो जरा, है ना, स्टेटमेंट देखो इसकी। इट स्टेट्स दैट, लिख रहा हूं पूरी, it states that heat flowing generated आएगा, heat generated in a conductor is directly proportional to, directly proportional to the square of the current flowing, comma resistance of the conductor and time period of the flow of current, of the flow of current. ये देखो, ये स्टेटमेंट है जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग की, ठीक है ना। हीट जनरेटेड जो भी होती है, ये देखो यहां पर ध्यान से, हीट जनरेटेड जो भी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन आ गया, to the square of the current flowing, यानी आई स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है, और किसके, रेजिस्टेंस के भी प्रोपोर्शनल होती है, और किसके, टाइम पीरियड के भी प्रोपोर्शनल होती है, सबके प्रोपोर्शनल होगी। इकट्ठा करके लिख देंगे इसको आई स्क्वायर आर टी, फिर प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटा के इक्वल टू लगा करके बोलता है कोई कांस्टेंट नहीं है, कांस्टेंट वन है, तो आई स्क्वायर आर टी। ये फॉर्मूला बन जाता है जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग का। तो आप कभी भी साथ साथ जो जरूरी बातें बता रहा हूं वो भी समझना और सीखना और सुनना ध्यान से। आपने स्टेटमेंट लिख दी, बहुत बढ़िया, शाबाश, तालियां, पीठ थपथपानी चाहिए तुम्हारी, तालियां होनी चाहिए यार तुम्हारे लिए, लेकिन तुमने ये नहीं लिखा तो अच्छा इंप्रेशन नहीं जाएगा। आपको रिटन एग्जाम देना है, सब्जेक्टिव डिस्क्रिप्टिव देना है, तो आपको ये लिखना पड़ेगा, है ना। आप इसको वोल्टेज के टर्म्स में भी लिख सकते हो, कुछ किताबों में, कुछ बोर्ड की किताबों में दिया हुआ है, लेकिन मैं एनसीईआरटी के ऊपर फोकस करते हुए cbse के हिसाब से इस आंसर को लिख रहा हूं, तो ये चलेगा, एकदम एकदम धमाका करेगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। एक और cbse 2018 का क्वेश्चन है, why are metals good conductor of electricity where glass is a bad conductor. आप इसका मुख्य कारण बता सकते हो क्या? जल्दी से कमेंट में बोलो, इसका मेन कारण क्या है बता सकते हो क्या? मेटल गुड कंडक्टर क्यों है ELECTRICITY के, ग्लास बैड कंडक्टर क्यों है ELECTRICITY का? क्या आंसर दोगे? Because of free electrons, Arnav ने बताया, free electrons, free electrons, free electrons, free electrons, low resistivity. देखो सही है, सही है, सही है, रीजन सही दे रहे हो यार, रीजन सही दे रहे हो, है ना। आप दोनों रीजन लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप दोनों रीजन चाहो तो लिख सकते हो। क्या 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 कि मेटल्स का, मेटल्स का यानी कंडक्टर्स का, कंडक्टर्स का जो रेजिस्टिविटी होता है यानी रो रेजिस्टिविटी है ना, ये लो होता है, कम होता है, है ना। वेयर एज, वेयर एज जो नॉन मेटल्स होते हैं, या जैसे ग्लास एक नॉन मेटल है, है ना, यानी एक इंसुलेटर है ये, है ना, इंसुलेटर है, तो इंसुलेटर का यानी नॉन मेटल का नॉन मेटल्स का मोस्टली मोस्टली रो जो रहता है वो हाई रहता है, यानी रेजिस्टिविटी जो है वो ज्यादा रहती है, ठीक है ना। तो रेजिस्टिविटी ज्यादा भी कारण है इसका। अदरवाइज आप फिर डीप में जाकर के बात लिख सकते हो कि भाई मेटल्स के पास इलेक्ट्रॉन की संख्या फ्री में ज्यादा होती है, फ्री इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं। क्यों? क्योंकि मेटल का साइज बड़ा होता है। ये मैं सारी बातें ऑलरेडी उन Lectures के अंदर बता चुका हूं, जो लेक्चर की मैंने आपको तीन दिखाए थे शुरू में थंबनेल, वहां मैं बात कर चुका हूं कि साइज बड़ा होता है मेटल्स का। आप लोगों ने पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स अगर नहीं पढ़ा तो पढ़ोगे, है ना, और पढ़ करके ये जानोगे कि जब पीरियड में चलते हैं तो साइज घटता है, यानी मेटल्स का साइज, एटॉमिक साइज बड़ा होता है और छोटा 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 नॉन मेटल की तरफ जाते जाते ये साइज छोटा होता जाता है। तो जितना बड़ा साइज होगा उतना ही दूर तक जो न्यूक्लियर चार्ज है, जो न्यूक्लियस पर चार्ज है, वो उतनी ही दूर वाले इलेक्ट्रॉन को फोर्स नहीं लगा पाएगा क्योंकि साइज काफी बड़ा है। तो ज, तो आसान रहेगा यहां से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना, और इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया तो फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया, और फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया तो कंडक्टिविटी दे देगा, है ना। तो मेटल्स का साइज बड़ा होता है, इसलिए जो इलेक्ट्रॉन का बादल है वो जल्दी से छोड़ के निकल जाता है मेटल को, है ना। तो इसलिए इलेक्ट्रॉन जो है वो जल्दी से छोड़ के निकल जाते हैं। वेयर एज नॉन मेटल के अंदर साइज होता है छोटा, छोटा साइज होगा तो ज्यादा खींच पड़ेगी, ज्यादा खींच के रखेगा इलेक्ट्रॉन्स को, तो बाउंडेड इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होते हैं as compare to metals non metal के केस में, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसका आंसर को लिख सकते हो पूरा। ये सब मत लिखना, साइज वाइज की बातें मत लिखना, साइज वाइज की बातें नहीं लिखी हुई कहीं एनसीईआरटी के अंदर। साइज की बातें आपको सिर्फ समझाने के लिए थी, आपको लिख के क्या आना है वो बता रहा हूं मैं यहां पर। लिख के आपको रो की बातें आनी है, साथ ही साथ साथ आप फ्री इलेक्ट्रॉन्स की बातें कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, दोनों बातें लिख सकते हो आप, ठीक है। और पूछो, ठीक है, बढ़ रहे हैं आगे, बढ़ रहे हैं आगे, चलो। हाँ भाई, आइडेंटिफाई द फॉलोइंग, cbse 2015 क्वेश्चन है, identify the following symbols of commonly used components in a circuit diagram. ये ये किसका कंपोनेंट है? ए, ये क्या है? रेजिस्टेंस है ये, क्या है ये? रेजिस्टेंस है, क्या ये, क्या है ये, क्या है ये? What is this? Rheostat. Yes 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 बच्चों, यस, रियोस्टैट है ये, रियोस्टैट है ये। रियोस्टैट बोले या वेरिएबल रेजिस्टेंस बोले, बात एक ही है। ये रेजिस्टेंस नहीं है, ये वेरिएबल रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये वेरिएबल रेजिस्टेंस है। और इसका एक और सिंबल भी होता है, ये किया और ये कर दिया, ठीक है ना, एरो लगा दिया, ऐसे एरो लगा दिया, ठीक है ना, या फिर ये किया और ऐसे लगा दिया, दो में से कोई भी एक, ठीक है ना। तो यहां पर ये दिया हुआ है तो ठीक है, रियोस्टैट है ये। ये क्या है?
ये क्या है? प्लग, प्लग की, प्लग की, क्लोज्ड प्लग की, ये लिखोगे, है ना, क्लोज्ड प्लग की, प्लग की नहीं लिखा बेटा, है ना, क्लोज्ड प्लग की, क्लोज्ड प्लग की पूरा, ठीक है, हाँ गलत ना हो जाए कहीं, है ना। क्लोज प्लग की लिखोगे तो कोई सब तरफ से चीजें प्लग हो जाएंगी फिर, है ना, फिर नंबर कटने के चांस नहीं रहेंगे अगर आपने क्लोज प्लग की लिख दिया। ऐसे प्लग की है ये, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन क्लोज स्टेट में है, ऐसा लिखना चाहिए, ऐसा लिखना चाहिए, ठीक है ना। तो मैं जब क्वेश्चन लेकर के आ रहा हूं तो आपको समझा भी रहा हूं कि क्या आंसर आपको उसके देने चाहिए, मतलब मेरे हिसाब से जितना मुझे एक्सपीरियंस है, थोड़ा सा, थोड़ा बहुत छोटा मोटा एक्सपीरियंस मुझे है, है ना, कई साल हो चुके बच्चों को पढ़ाते हो तो थोड़ा बहुत आइडिया है किस तरीके से 90 से ज्यादा, 95 से ज्यादा स्कोर कर सकते हैं, किए हमारे बच्चों ने स्कोर ऑलरेडी, ठीक है। Nichrome is used to make the, ये cbse 17 का क्वेश्चन है, देखो, nichrome is used to make the element of an electric heater. कारण बताओ भाई, नाइक्रोम ही क्यों यूज किया जाता है, फटाफट से, नाइक्रोम ही क्यों यूज किया जाता है? ओपन प्लग कैसा होगा, साहू जी पूछ रहे हैं। साहू जी, ओ साहू जी, लेक्चर अटेंड करो, बिना लेक्चर के मत आओ यहां, पीवाईक्यू करने आए हो बिना लेक्चर देखे, सोचना चाहिए आपको थोड़ा, लेक्चर तो देख के आओ कम से कम। हाँ जी, नाइक्रोम कारण क्या है, नाइक्रोम क्यों यूज होता है? यस यस, बहुत सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, बहुत सारे बच्चे गलत आंसर भी दे रहे हैं भाई। <laughs> देखो सुनो, नाइक्रोम जो है वो एक अलॉय है, ठीक है, आराम आराम से तोड़ तोड़ के आंसर को लिखो, तोड़ तोड़ के आंसर को लिखो। नाइक्रोम जो है वो एक अलॉय है, किसका किसका अलॉय है? बेसिकली निकल और क्रोमियम का अलॉय है, इसके अलावा भी दो तीन एलिमेंट और हैं, दो एलिमेंट और हैं, ठीक है ना। मेनली ये है, 60-70% जो है वो ये दोनों है, निकल और क्रोमियम, ठीक है। शायद मैंगनीन है, है ना, मैंगनीज, मैंगनीज बोलते हैं एमएन, है ना, ये भी है। तो निकल क्रोमियम मैंगनीज, इसके अलावा शायद एक और भी है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, ठीक है। निकल क्रोमियम तो है, मैंगनीज भी है साथ में। तो ये अलॉय है। और अलॉय में क्या खास होता है? अलॉय में ये खास होता है कि इसका रो जो है ना वो हाई होता है, वेरी हाई नहीं होता, वेरी हाई नहीं होगा लेकिन हाई होगा, ज्यादा होगा एज कंपेयर टू मेटल्स, ठीक है ना। हाइयर लिख देता हूं यहां, higher as compare to metal. थोड़ा सा फ्लो चार्ट के फॉर्म में लिख रहा हूं, आसिम सर की कृपा है मुझ पे, फ्लो चार्ट के फॉर्म में लिख रहा हूं, है ना, आ, ताकि आप इसको पूरा आंसर पैराग्राफ के फॉर्म में बना सको या पॉइंट्स के फॉर्म में, जैसे आप इसको लिखना चाहो वैसे बना सकते हो। वैसे पॉइंट्स के फॉर्म में लिखना चाहिए, ज्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। लेकिन ये छोटा सा आंसर है तो इसको आपको पॉइंट के फॉर्म में लिखने की जरूरत नहीं है, है ना। आप इसको पैराग्राफ 2 3 4 लाइन के अंदर इसको आप निपटा सकते हो, ठीक है। तो अलॉय है निकल क्रोमियम मैंगनीज का, रो जो है हाइयर है एज कंपेयर टू मेटल्स, ठीक है ना। एज कंपेयर टू मेटल्स इसकी रेजिस्टिविटी जो है वो ज्यादा रहती है। अब ज्यादा रहेगी तो क्या होगा? ज्यादा रहेगी तो भाई इसको आप हीटर, हीटर यानी हीटिंग इफेक्ट में यूज कर सकते हो। क्यों? क्यों? क्योंकि जिसका रो हाई होता है उसका आर भी हाई होता है, यानी रेजिस्टेंस भी हाई होती है। तो इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप आंसर को लिखना, ठीक है, रेजिस्टेंस भी क्या होगी, हाई होगी। और रेजिस्टेंस हाई होगी तो क्या होगा, तो हीट जनरेट भी क्या होगी, हाई होगी। ध्यान देख ध्यान से, हीट का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर टी। अगर आर बड़ा होगा तो एच भी बड़ा होगा, है ना। और आर बड़ा क्यों है, रेजिस्टेंस बड़ी क्यों है, क्योंकि रेजिस्टिविटी हाई है। रेजिस्टिविटी हाई क्यों है, क्योंकि अलॉय है और अलॉय का नेचर ही ऐसा होता है। बात खत्म। ठीक है जी, बात समझ में आ गई, बात समझ में आ गई है ना। नाइक्रोम अलॉय है, अलॉय का रो ज्यादा रहता है एज कंपेयर टू मेटल्स, इस वजह से रेजिस्टेंस ज्यादा होती है, जिस वजह से हीट भी ज्यादा होती है। ठीक है, ए, बड़े दिल बना रहे हो तुम यार, क्या बात है। चलो आगे चलते हैं। सीबीएसई 2016, what do you mean by resistance of a conductor? ये रेजिस्टेंस क्या होता है? तो रेजिस्टेंस की बेसिक डेफिनेशन मैंने हर बार Lectures के अंदर दी है आपको, है ना, फिर भी लिख देता हूं मैं एक बार कि रेजिस्टेंस जो है वो ऑपोजिशन होती है। ठीक है, opposition faced by faced by the current flowing, the current flowing in a conductor, ठीक है, इन अ कंडक्टर। शॉर्ट में लिख रहा हूं, डिटेल में मैं ऑलरेडी लेक्चर के अंदर लिखवा चुका हूं इसको, है ना, क्योंकि बाकी की जगह नहीं बचेगी फिर। उसकी यूनिट क्या है, उसकी यूनिट क्या है, तो it's it's SI unit, SI unit is ohm, ohm इसकी एसआई यूनिट है, ठीक है ना। इसको बोल रहा है कि डिफाइन करके दिखाओ। अब डिफाइन कैसे करोगे यूनिट को? देखो डिफाइन करना और स्टेट करना तो अलग-अलग बातें होती है, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं। गड़बड़ हो जाती है क्योंकि पढ़ते नहीं हो सही से क्वेश्चन को, कमेंटबाजी में लगे हुए हो। <laughs> पढ़ लो क्वेश्चन को सही से। क्वेश्चन स्टेट नहीं कह रहा, क्वेश्चन कह रहा है डिफाइन करो इसकी यूनिट को, है ना। तो डिफाइन करने के लिए आपको थोड़ा सा लंबा लैंग्वेज में इसको परोसना पड़ेगा टीचर के आगे, चेकर के आगे, है ना। थोड़ी सी लंबी खींच करके लैंग्वेज बनानी पड़ेगी इसकी। कैसे बनेगी देखो जरा, कैसे बनेगी देखो जरा। आप ये बोलोगे कि when, when one volt of potential difference PD, है ना, वोल्टेज बोलते हैं जिसको, है ना, पीडी लिख रहा हूं, potential difference is applied, is applied and a current of, a current of one ampere is drawn. एक एम्पियर का करंट अगर खींचा गया, एक वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस लगा के एक एम्पियर का करंट अगर खींचा गया, ठीक है ना, then, then resistance is said to be, is said to be one ohm, ठीक है, एक ओम की रेजिस्टेंस बनेगी। कहां से पता चला ये? ओम्स लॉ से पता चला ये। V is equal to I R होता है। V को वन पुट किया, I को वन पुट किया, तो R भी क्या आएगा, वन ओम आएगा। इस तरीके से डिफाइन होती है कोई भी यूनिट, ठीक है ना, कोई भी यूनिट इस तरीके से डिफाइन हो सकती है। ओके, तो आपने यूनिट को डिफाइन करना हो तो ये काम करना पड़ेगा। अगर सिर्फ आपने क्या बोलते हैं इसको, टर्म को डिफाइन करना हो तो आपको डेफिनेशन लिखनी पड़ती है। टर्म को डिफाइन करने के लिए डेफिनेशन लिखनी पड़ती है, यूनिट को डिफाइन करने के लिए आपको फॉर्मूले के फॉर्म में उसको दिखाना पड़ता है करके, ठीक है। तो ध्यान से समझ लेना, सुन लेना बात को।
ठीक है। उसके बाद सेकंड पार्ट पे आते हैं। In an electric circuit with resistance wire and a cell, the current flowing is I. What would happen to this current if the wire is replaced by another thicker wire of same material and same length? भाई देखो, या साइड में आंसर कर देता हूं इसका, साइड में आंसर कर देता हूं। देखो वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि एक रेजिस्टेंस की वायर लगी हुई, एक सेल लगा हुआ, उसमें I current चल रहा है, है ना, ये रेजिस्टेंस है मान लो, ठीक है ना, उसमें I current चल रहा है। फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, what would happen to this current if the wire is replaced by another thicker wire of the same material. बोल रहा है कि थिक कर दिया वायर को, है ना, तो अब जब वायर थिक हो गई है तो रेजिस्टेंस हो जाएगी कम। बात को ध्यान से समझना, क्योंकि रेजिस्टेंस जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया होती है। Resistance is inversely proportional to area. तो अगर आप मोटी तार ले आए हो यानी आपने एरिया बढ़ा दिया है तो रेजिस्टेंस हो जाएगी कम, और रेजिस्टेंस अगर कम हो जाएगी तो करंट फ्लोइंग ज्यादा हो जाएगा पर पोटेंशियल डिफरेंस। जितना पोटेंशियल डिफरेंस पर पहले करंट आ रहा था उसी पोटेंशियल डिफरेंस पर अब ज्यादा करंट आएगा, तो पहले से करंट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है ना, पहले से करंट क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो आपको यहां पर लिखना पड़ेगा और रीजन के साथ लिखना पड़ेगा कि भैया रेजिस्टेंस जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया है। आप थिकर वायर को ले आए मतलब आपने एरिया बढ़ा दिया, आपने एरिया बढ़ा दिया, एरिया बढ़ाने से रुकावट घट गई, और रुकावट घट गई तो उतने ही पोटेंशियल डिफरेंस पर अब ज्यादा करंट खींचेगा तो ज्यादा करंट आएगा, ठीक है। Thick wire more area less R more I, बिल्कुल सही बच्चे ने लिखा यहां पर, हिना ने, हिना, ठीक है, बढ़िया बढ़िया, सीधी सी सीधी सी, सीधा जवाब लिख दिया बच्ची ने। सीबीएसई द्वारा पंद्रह क्वेश्चन है। In electric circuit state the relationship between the direction of conventional current and direction of flow of electron. देखो कोई लड़ाई नहीं है, इजी सी चीज है बहुत, है ना। क्या बोल रहा है कि स्टेट द रिलेशनशिप। अब स्टेट का मतलब आपने आपने कोई फॉर्मूला नहीं लिखना यहां पर, आपने सिर्फ ये बताना है कि करंट की जो डायरेक्शन होती है, कन्वेंशनल करंट की जो डायरेक्शन होती है वो एकदम ऑपोजिट होती है फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन से। और सीबीएसई द्वारा पंद्रह क्वेश्चन है भाई ये, आप देख रहे हो मतलब एनसीईआरटी क्या पूछ रही है। एक लाइन दी हुई है ऐसी एनसीईआरटी के अंदर कि भाई direction of conventional current is opposite to that of the flow of electrons. यहां मैं लिख रहा हूं इस बात को, direction of direction of conventional current, conventional current मतलब हो गया आई, जिसको आप आई से डिनोट करते हो, है ना, जो पॉजिटिव से नेगेटिव चलता है, है ना। कन्वेंशनल करंट इज फ्रॉम, है ना, positive terminal of the battery to negative terminal of, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं इसको, आप इसको पूरा लिख लेना, positive terminal of the battery to negative terminal of the battery, whereas whereas the flow of electrons, है ना, the flow of electrons is from negative side of the battery to positive side of the battery. इस तरीके से आपको इसको लिखना है, स्टेटमेंट लिखनी है बस और कुछ नहीं, ठीक है, स्टेटमेंट लिखनी है बस और कुछ नहीं, ठीक है, स्टेटमेंट लिखना है, आगे बढ़ना है। CBSE 2016, why are electric bulbs filled with, filled with chemically inactive nitrogen और आर्गन गैस? देखो बस क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, वैसे भी ये क्वेश्चन तो केमिस्ट्री का है, है ना। ऑक्सीडेशन आप लोगों ने पढ़ा होगा कि मेटल ऑक्सीडाइज कर जाते हैं, है ना, मेटल ऑक्सीडाइज कर जाते हैं, एक सेकंड, हाँ जी, है ना, मेटल ऑक्सीडाइज कर जाते हैं कब? जब ऑक्सीजन के साथ कांटेक्ट में आते हैं, एयर के साथ कांटेक्ट में आते हैं, ठीक है ना, तब ये क्या कर जाते हैं, ऑक्सीडाइज कर जाते हैं। तो उससे बचाने के लिए कि नहीं तो फिलामेंट की लाइफ कम हो जाएगी, बेसिकली वो अपना काम कम कर देगा क्योंकि कुछ और सब्सटेंस बन जाएगा वो। Over a period of time oxygen के साथ रिएक्ट करता रहा, करता रहा, करता रहा, ऑक्साइड लेयर जमती रही, जमती रही, जमती रही, तो फिर वो अपनी इफेक्टिव पावर नहीं दिखा पाएगा जो उसको दिखानी चाहिए, तो ग्लो उतना नहीं आ पाएगा, यानी over a period of time bulb का ग्लो घटने लगेगा, है ना। तो इससे बचाने के लिए, बल्ब की लाइफ को बढ़ाने के लिए, उस ग्लास के अंदर, जिस ग्लास के अंदर वो फिलामेंट रहता है, ऐसा फिलामेंट होता है ना, और इसके आसपास क्या रहता है, ग्लास रहता है, है ना, इस ग्लास के अंदर आर्गन, आर्गन या नाइट्रोजन, ऐसा ये बोल रहा है तो ठीक है मान लेते हैं, वैसे आर्गन लिखा हुआ है, है ना, ये फिल करा जाता है। क्यों? क्योंकि इनका नेचर इनर्ट है। ये शब्द आपने केमिस्ट्री में ऑलरेडी सुना हुआ है, इनर्ट नेचर है। इनर्ट नेचर होने से क्या होगा, ये अनरिएक्टिव रहेगा, है ना, अनरिएक्टिव रहेगा, ठीक है ना। तो विच प्रिवेंट्स, विच प्रिवेंट्स, ठीक है ना, हल्के हल्के कीवर्ड्स लिखवा रहा हूं, बाकी फुल लाइन आप खुद लिख सकते हो, है ना। विच प्रिवेंट्स ऑक्सीडेशन, है ना, which prevents oxidation of the filament, तो इससे फिलामेंट खराब जल्दी से नहीं होगा, ऐसा करके लिख सकते हो, ठीक है। ये पहले का आंसर था। दूसरा, resistance of a wire is of wire 0.01 centimetre, radius is, radius is 10 ohm, resistance of wire of, अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, <laughs> आगे पीछे हो गया। रेजिस्टेंस ऑफ वायर ऑफ इतना सेंटीमीटर रेडियस, तो रेडियस दी हुई है, रेडियस दी हुई है, रेडियस दी हुई है 0.01 सेंटीमीटर, ठीक है, स्मॉल आर, और रेजिस्टेंस दी हुई है 10 ओम, रेजिस्टेंस दी हुई है 10 ओम, रेजिस्टिविटी भी दी हुई है, यानी रो भी दिया हुआ है, और ये 10 की पावर ऊपर है भाई, माइनस एट, ठीक है ना यार, ऊपर है ये, ओके, ऊपर है ये, ऊपर है ना, माइनस एट यहां लिख देता हूं तुमको, फिर पीडीएफ में दिक्कत आएगी नहीं तो, है ना। इसका पीडीएफ पता ना कहां से मिलेगा? इसका पीडीएफ मिलेगा आपको physics wallah के ऐप पे जाना है, ठीक है, ऐप को डाउनलोड करना है, उसके अंदर लॉगिन करना है, है ना, और जैसे ही आप वहां लॉगिन करोगे, ऑल बैचेस, बैचेस सेक्शन के अंदर जाओगे, ऑल पे क्लिक करना, वहां पर आपको WARRIOR Batch सर्च करना, सर्च टूल भी आएगा, सर्च बार भी आएगा ऊपर, वहां पर आपको WARRIOR Batch सर्च करना है और आपको आज के डेट के नीचे आज का इसका लिंक लगा हुआ मिल जाएगा पीडीएफ का, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है ना, जो करना चाहें। ओके, तो हाँ, आर यानी रेडियस दी हुई है, रेजिस्टेंस दी हुई है, और रो, रो दिया हुआ है 50 into ten की power minus eight ohm metre, ये दिया हुआ है। Find the length of the wire, L आपको निकालना है, एल आपको निकालना है। तो आपको सिंपली यहाँ पर फॉर्मूला कौन सा लगाना है, फॉर्मूला आपको लगाना है R is equal to rho L divide by A. L निकालने के लिए मैं ए को साथ ले जाता हूं तो ये हो जाएगा आर ए बटा rho is equal to L, है ना। रो नीचे चला गया, रो नीचे चला गया, ए चला गया आर के साथ। तो रेजिस्टेंस को पुट किया आपने टेन, एरिया को पुट किया आपने, एरिया है ही नहीं, पाई आर स्क्वायर करना पड़ेगा इसको, ओहो हो पाई आर स्क्वायर, तो थ्री पॉइंट वन फोर है ना इंटू आर, आर क्या है जीरो पॉइंट जीरो वन का भी सेंटीमीटर है, उसको मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मीटर में कन्वर्ट करने के लिए टेन की पावर माइनस टू कर लो, है ना, सौ से डिवाइड करना पड़ेगा, टेन की पावर माइनस टू करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो उसका भी फिर स्क्वायर लेना पड़ेगा, आर स्क्वायर करना ना, उसका भी स्क्वायर लेना पड़ेगा। तो zero point zero one into zero point zero one into ten की पावर, ये माइनस टू है का भी स्क्वायर लेंगे तो माइनस फोर हो जाएगा ये, है ना। तो ये पूरा एरिया आ गया, नीचे रो, रो कितना है fifty into fifty into ten की पावर माइनस एट, ठीक है जी। तो यहां से टेन की पावर माइनस एट तो पूरा पूरा कट रहा है, देखो दो जीरो नीचे आ गए, दो जीरो नीचे आ गए, ऊपर चले गए, तो चार और चार आठ हो गया, आठ तो ऐसे ही कट गए, ठीक है। और इकतीस पॉइंट चार डिवाइड बाय पचास ये आ रहा है, ठीक है ना। तो लेंथ निकाल लोगे ना भाई, इसको निकाल लेना, मीटर में आंसर आ जाएगा, ठीक है, मीटर में आंसर आ जाएगा। आ रहा है क्या, पॉइंट सिक्स टू आ रहा है, सिक्स ट्वेंटी एट मीटर, ये कैसे आंसर निकाला, पॉइंटों में आएगा ये तो, जीरो पॉइंट में आएगा, छह सौ अट्ठाईस मीटर कैसे, कुछ भी कुछ भी भाई, है ना, point six two, point six two metre है ना, दो डेसिमल तक दे दो बस बहुत है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ भी गया, आगे बढ़ते हैं। सीबीएसई दो हज़ार पंद्रह, What is meant by the statement potential difference between points A and B in an electric field is one volt? देखो देखो फिर डेफिनेशन से निकाला हुआ फॉर्मूला, डेफिनेशन से निकाली हुई फॉर्मूला रहेगा ये, ठीक है। रेडियस किसकी है? अरे यार बिना lecture देखे, बिना lecture देखे पहुंच गए। एक बच्चा पूछ रहा रेडियस किसकी है, अबे वायर की है भाई, वायर की। ये वायर है ना, ये वायर का एरिया रहेगा ना, lecture देख के आओ यार तुम। <laughs> What is meant by the statement potential difference between point A and B in electric field is one volt, ठीक है ना। एक वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस किसी दो पॉइंट के बीच में देने का क्या मतलब होता है, समझो समझो। देखो ऐसा है, अगर दो पॉइंट के बीच में, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ठीक है ना, इनके बीच का पोटेंशियल डेल्टा वी अगर एक वोल्ट के बराबर है, पोटेंशियल डिफरेंस लिख लेता हूं इसको मैं, वोल्टेज लिख लेता हूं, वोल्टेज इसकी वन वोल्ट है अगर, है ना, तो इसका यह मतलब होता है, इसका यह मतलब होता है कि ए से बी चार्ज को चलाने के लिए, ध्यान से सुनना, ए से बी चार्ज को चलाने के लिए ए से बी एक कूलम के चार्ज को चलाने के लिए एक जूल का वर्क डन किया गया है। श्रुति गुप्ता आंसर दे रही है कमेंट के अंदर और बहुत अच्छा लग रहा है देख करके आंसर, ठीक है ना। यही आंसर है इसका कि ए से बी आपने एक चार्ज को चलाया, वो भी एक कूलम के चार्ज को, और उसको चलाने के लिए एक जूल का काम आपने किया, ठीक है ना, एक जूल का वर्क डन आपने किया, दैट्स इट। उसी को बोलते हैं वन वोल्ट, उसी को बोलते हैं वन वोल्ट, ठीक है। मैं यहां पर लिख रहा हूं कि वन वोल्ट को डिफाइन करने का क्या तरीका है, तो आपको वोल्टेज का फॉर्मूला पता होना चाहिए उसके लिए, है ना। वोल्टेज का फॉर्मूला कब पता होगा? जब वोल्टेज का कॉन्सेप्ट आपको आता होगा, है ना। तो कॉन्सेप्ट के लिए आपको lecture देखना जरूरी है, तभी पीवाईक्यू पे जंप करो, ऐसे तो टाइम पास कर रहे हो, lecture बिना देखे आ गए तो टाइम पास चल रहा है तो, है ना। कॉन्सेप्ट आपको आता नहीं, क्वेश्चन कैसे करोगे? चलो तो जिनको आता है वो बैठे और करें, है ना। वोल्टेज जो होता है वो होता है वर्क डन अपॉन चार्ज, है ना, वर्क डन अपॉन चार्ज। अब मैं बोल रहा हूं कि ये वन वोल्ट आएगा, तो वन वोल्ट कैसे आएगा? अरे भाई एक जूल का वर्क डन कर और एक कूलम के चार्ज पे कर, ये भी वन होगा, ये भी वन होगा, तो ये भी वन हो जाएगा, ये भी वन रखो, ये भी वन रखो, तो आंसर वन ही तो आएगा, है ना। तो इसीलिए, इसीलिए आप यहां पर जब मीनिंग पूछ रहा है ये आपसे, तो आपको यहां पर अंग्रेजी में लिखना है। आदत छूट गई है एमसीक्यू देते देते तुम्हारी, है ना, शॉर्टकट में आंसर दे जाते हो। नहीं, आपको डिस्क्रिप्टिव लिखना है, सब्जेक्टिव आपका पेपर होगा, डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, तो लाइनें खींचनी पड़ेंगी आपको, ठीक है ना भाई। तो उतनी भी मत खींच देना, बायोलॉजी नहीं है फिजिक्स है, उतना भी नहीं खींचना पड़ेगा, लेकिन थोड़ा तो खींचना पड़ेगा। एक दो लाइन के अंदर तो आपको कम से कम उस फॉर्मूला को, इस फॉर्मूला को एक्सप्लेन करना पड़ेगा। क्या लिख के एक्सप्लेन करोगे? ये लिखोगे कि when one joule of work is done on one coulomb of charge while displacing it from position B to A, the potential difference is said to be one volt. ऐसे करके लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है ना, कि ए से बी में ले जाने के लिए एक जूल का वर्क डन किया गया एक कूलम के चार्ज पर, तो हम ये बोल सकते हैं कि ए और बी के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो एक वोल्ट है। इस तरीके से इसको डिफाइन किया जाता है, ठीक है। एक बार लास्ट बार रिपीट कर रहा हूं मैं इस बात को, सुन लो ध्यान से, बच्चा लिख रहा है रिपीट, सुन ले, तेरे लिए बोल रहा हूं। ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस वन वोल्ट ऐसा दिया हुआ है यहां पर, पूछ रहा है इसका मीनिंग क्या है। इसका मीनिंग ये है कि तू चार्ज को बी से उठा के ए पर ले गया और वो चार्ज एक कूलम का है, एक कूलम्ब के चार्ज को बी से उठा के ए पर ले गया और एक जूल का काम किया उसके ऊपर ले जाने में, तो ले जाने में वन जूल का वर्क डन किया, दैट्स इट, ठीक है। एक जूल का वर्क डन किया एक कूलम के चार्ज को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में, तो एक वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस ऐसे डिफाइन हो जाता है दो पॉइंट्स के बीच में, ठीक है। बढ़े आगे, एक बच्चा लिख रहा है फाइव बाय फाइव भी वन होगा। हाँ बिल्कुल होगा, मैं कब मना कर रहा हूँ, पांच बाय पांच भी वन होगा, सही बात है, पांच बाय पांच लिख दे तू। <laughs> अबे भाई मिनिमम बात करना यार, <laughs> मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है? एक जूल और एक कूलम की बात है मिनिमम। पांच जूल, पांच जूल और पांच जूल का काम पांच कूलम पे होगा तो भी वही बात है ना, तो भी तो एक, एक जूल को एक कूलम ही लगेगा।
एक एक कूलम को हिलाने में एक जूल ही तो लगेगा। तो जब तू पांच पांच लिखेगा तो भी तो एक एक ही है बात, फर्क क्या पड़ गया उससे, ठीक है। चलो, वाई डू इलेक्ट्रीशियन, अबे देखो यार कैसे क्वेश्चन है, इलेक्ट्रीशियन जो है वो रबर के ग्लव्स क्यों पहनते हैं अपने हाथों में? तो भाई रबर, रबर एक, रबर एक इंसुलेटर है, रबर एक इंसुलेटर है। क्यों? क्योंकि उसका रो जो है वो वेरी हाई है, वेरी हाई है, ठीक है ना। तो इस तर, इसलिए वो क्या बनता है, वो एक, एक प्रिकॉशनरी, प्रिकॉशनरी वेयर बनता है, है ना, प्रिकॉशनरी वेयर है। जैसे आप चश्मा लगाते हो, आप जब लैब में जाते हो, केमिस्ट्री लैब में, तो चश्मा लगाते हो, है ना, वो उसके जो आई प्रोटेक्शन, आई प्रोटेक्शन के लिए जो होता है वो लगाते हो, है ना। ग्लव्स पहनते हैं, बूट्स पहनते हैं, गम बूट्स पहनते हैं, और ऊपर क्या लेते हैं, लैब कोट लेते हैं। क्यों लेते हैं? ताकि यूनिफॉर्म गंदी ना हो, कोई दाग ना लग जाए यूनिफॉर्म पर वगैरह वगैरह, ठीक है ना। तो इसीलिए, इसीलिए इंसुलेटर भी, मतलब रबर, रबर ग्लव्स भी क्या है, एक प्रिकॉशनरी वेयर है। जैसे बहुत सारे प्रिकॉशनरी वेयर और भी होते हैं, उस तरीके का एक रबर भी है। इसका इंसुलेटर है, मतलब इंसुलेटर होता है तो इसका रो बहुत ज्यादा है, मतलब देखो, ठीक है ना, ये है। बढ़ते हैं आगे। हाउ मैनी 40 वाट 220 वोल्ट लैम्प्स, ये आया कोई बढ़िया क्वेश्चन भाई जिसमें मुझे थोड़ा मजा आएगा। अभी तक तो <laughs> आप देख सकते हो कि बोर्ड के पर्सपेक्टिव से चीजें क्या चल रही हैं, देखो आप, आपके सामने है, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन आते हैं भाई। हाँ, हलवा और गाजर का और मूली का हलवा, बिल्कुल सही बात है, है ना, वही है। ये आया एक अच्छा क्वेश्चन, देखो जरा, हाउ मैनी 40 वाट के बल्ब, कितने 40-40 वाट के बल्ब लगाऊं, है ना, जो कि 220 वोल्ट की रेटिंग वाले हैं, 220 वोल्ट की रेटिंग वाले 40 वाट के बल्ब जो हैं, है ना, वो कितने कनेक्ट हो सकते हैं एक 220 वोल्ट 5 एम्पियर की लाइन पर। इसका मतलब समझ में नहीं आता बहुत सारे बच्चों को, तो इसका मतलब भी समझो। बहुत सारे बच्चे तो आंसर भी करना शुरू कर देंगे, लेकिन आप मतलब भी समझो इस चीज का क्या है। 5 एम्पियर की लाइन का मतलब होता है कि वायर जो है वो 5 एम्पियर तक का करंट उठा सकती है। 5 एम्पियर लाइन का मतलब ये होता है कि 5 एम्पियर तक का करंट जो है वो उठा सकती है वायर। ऐसी 7 एम्पियर की लाइन होती है, ऐसी 15 एम्पियर की लाइन होती है, ऐसी 25 एम्पियर की लाइन होती है। आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में जाओगे, इलेक्ट्रिकल के सब्जेक्ट पढ़ोगे तो वहां पर ऐसा देखने में आता है 25-25 एम्पियर की लाइन होती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो जो लाइन है, यानी वो जो वायर है, वो 50 एम्पियर या 25 एम्पियर रिस्पेक्टिव जो भी दिया, वो उतना एम्पियर करंट तक होल्ड कर सकती है, उठा सकती है, है ना। तो यहां पर क्या दिया हुआ है कि भाई एक वायर है, एक वायर है, है ना, जिसमें 5 एम्पियर तक का करंट उठ सकता है, मैक्सिमम जा सकता है 5 एम्पियर करंट, ठीक है ना। कितने पर जा सकता है? तो 220 वोल्ट पर जा सकता है, 220 वोल्ट पर जा सकता है, ठीक है, 220 वोल्ट पर 5 एम्पियर करंट जा सकता है। तो पावर मैक्सिमम कितनी उठा सकता है? ये जो लाइन है, ये जो वायर है, ये पावर मैक्सिमम कितनी उठा सकता है? बच्चे 110 आंसर कर रहे हैं।
110। अच्छा देखता हूं देखता हूं देखता हूं, मुझे तो ऐसे याद नहीं होता भाई, हम तो रट्टे वाले बंदे हैं नहीं, ठीक है ना। पावर देखता हूं मैं कितनी आती है इसकी, ठीक है ना, पावर देखता हूं कितनी आती है। तो पावर जो आती है वो आती है V I, voltage into current, है ना। वोल्टेज है 220 और करंट कितना है, 5 है, ठीक है। तो ये कितना हो गया, 1100 वाट हो गया ये, है ना। पावर जो आ गई वो आ गई 1100 वाट, ठीक है। तो अब ऐसा है ना भाई कि कितने 40 वाट के बल्ब जो है वो मैं लगा सकता हूं, ठीक है। तो 40 वाट के बल्ब अगर मैं लगाऊंगा तो सिंपली वो पावर जो है वो मैक्सिमम जाकर कितनी होनी चाहिए, 1100 होनी चाहिए। तो मैं यहां पर क्या लिख सकता हूं कि पीनट, पीनट जो है वो एन टाइम्स एक बल्ब की पावर है, है ना, एन टाइम्स एक बल्ब की पावर है। तो एन क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा P net divide by P. तो पी नेट कितना है, 1100, है ना, और पावर कितनी है, 40। तो कट करता हूं इसको, कितना आ रहा है, 55, साढ़े सत्ताईस। तुम तो 110 बोल रहे हो भाई, तुम 110 कैसे बोल रहे हो? और साढ़े सत्ताईस बल्ब तो हो नहीं सकते, तो 27 बल्ब इसका आंसर है, है ना। साढ़े सत्ता, आधा बल्ब थोड़ी काट के लगाऊंगा। वो ये पूछना चाह रहा है कि मैक्सिमम कितने बल्ब होल्ड कर सकता है, तो साढ़े सत्ताईस बल्बों के हिसाब की जो पावर है वो होल्ड कर सकता है। तो अपने पास तो साढ़े सत्ताईस बल्ब तो होते नहीं, अपने पास 27 है या 28 है, 28 जोड़ नहीं सकते, पावर ओवरलोड हो जाएगी, करंट ओवरलोड हो जाएगा, जल जाएगा सर्किट, ठीक है ना। तो ज्यादा लगा नहीं सकते। तो नेट पावर करने के लिए यानी 1100 वाट चलाने के लिए अपने को 27 बल्ब बतेरे पड़ेंगे, है ना। 27 इसका आंसर है। तो आपने 27 आंसर लिखना है इसका, ठीक है, 27 तभी सही होगा, साढ़े सत्ताईस मत लिख के आना। हाँ जी, ये थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है, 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 सुनना। कह रहा है how are two resistors with resistance R1 ohm and R2 ohm R2 be connected to a battery of EMF. EMF देख के घबराना मत, वोल्टेज होता है ये, अभी के लिए वोल्टेज ही समझ लो इसको आप। बैटरी के अबाउट जो वोल्टेज होती है उसको ईएमएफ बोलते हैं, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। फोर्स नहीं होती, एनर्जी होती है ये, मतलब वोल्टेज ही होती है ये, ठीक है ना। 3 वोल्ट इसका आपको दिया हुआ गिवन है, है ना। To obtain maximum current flowing through it. क्या क्वेश्चन है भाई, देखो कह रहा है कि मैक्सिमम करंट निकालना है मुझको, ध्यान से सुनना, कह रहा है कि मैक्सिमम करंट निकालना है मुझको, आई को मुझे मैक्सिमाइज करना है, आई को मुझे बढ़ाना है। आई को बढ़ाने के लिए मेरा आर कम होना चाहिए, नहीं होना चाहिए बताओ? रेजिस्टेंस शुड बी लो ना, रेजिस्टेंस कम होनी चाहिए ना। फिर सीरीज लिख रहे हो, पिटना जाना मुझसे। पैरेलल आंसर है इसका, सीरीज कैसे होगा? मैक्सिमम करंट निकालना है भाई। मैक्सिमम करंट तब निकलता है जब रेजिस्टेंस कम हो, और कम कब होती है? जब सीरीज में जोड़ो तो कम होती रहती है क्या? अगर मैं सीरीज, अगर मैं ये जोड़े जाऊं दो ओम, दो ओम, दो ओम, दो ओम, दो, ये तो बढ़ रही है घट रही है ये है आठ ओम हो गई है तो, और मैं ऐसे जोड़ू तो दो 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 दो, तो दो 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 ऐसे जोड़ू तो क्या आएगा? एक और एक आधा आएगा, आधा ओम आएगा। तो पैरेलल में जोड़ो ना, ताकि नेट रेजिस्टेंस जो है वो कम रहे, लो रहे, तो करंट क्या रहेगा? ज्यादा रहेगा। इसलिए आर वन आर टू को पैरेलल में जोड़ना चाहिए, ठीक है, पैरेलल में जोड़ना चाहिए। पैरेलल इसका आंसर है। बढ़ते हैं आगे। Calculate the amount of heat generated while transferring नब्बे हजार कूलम ऑफ चार्ज। जो जो दिया है वो वो लिख लो, जो जो दिया है वो वो लिख लो। कह रहा है calculate the amount of heat generated, H निकालना है आपको, ठीक है। ट्रांसफर कितना चार्ज कर रहे हो? क्यू, कैपिटल क्यू लिखता हूं, क्यू इज इक्वल टू नब्बे हजार कूलम, नाइन्टी थाउजेंड कूलम का चार्ज है। Between two terminals of the battery, voltage दे रखी है कितनी? चालीस वोल्ट, और समय दे रखा है आपको एक घंटा। अब एक घंटे में बात होनी नहीं चाहिए, बात होनी चाहिए सेकंड्स के अंदर, ठीक है ना। और फिर उसके बाद क्या रहा है कि पावर भी निकालो, यानी हीट भी निकालनी है और पावर भी निकालनी है, दोनों काम निकालने हैं आप, ठीक है। तो क्या करें, क्या करें, क्या करें, कैसे करें? देखो जी, चार्ज दिया हुआ है, वोल्टेज दी हुई है, टाइम दिया हुआ है, ठीक है। हीट अपॉन टाइम, अगर हीट आ गई टाइम से डिवाइड करके पावर निकाल लूंगा, हाँ कि ना? अगर हीट आ गई तो टाइम से डिवाइड करके पावर निकाल लूंगा, है ना। तो हम यहाँ पर कुछ भी जो मर्जी कुछ भी लगा सकते हैं, अनगिनत तरीके हैं इसको करने के। देखो पावर को हम लिख सकते हैं वी आई, है ना, पावर को हम लिख सकते हैं वी आई। वी कितना दिया हुआ है? वी दिया हुआ है चालीस, और करंट जो होता है वो होता है चार्ज अपॉन टाइम। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, वी तो वी ही है, लेकिन करंट क्या होता है? क्यू डिवाइड बाय टी, है ना, क्यू डिवाइड बाय टी, और यहां पे पावर है, ठीक है। तो क्यू दिया है, वी दिया है, तो हीट तो ऐसे निकल जाएगी, टाइम को उधर ले जाता हूं। देखो एक और तरीके से देखो, चलो मैंने बोला अनगिनत तरीके करने के, बहुत सारे तरीके एक साथ दिमाग में आ गए मेरे, तो उसमें से एक और तरीका देखो जरा। देखो तुम जानते हो कि वोल्टेज होती है वर्क डन अपॉन चार्ज, है ना, और वर्क डन और एनर्जी ये एक ही बात है, है ना। जहां तक हम बैटरी के वर्क डन को कंसिडर करें, है ना, तो ये एक ही बात है कि भाई सर्किट का टोटल वर्क डन उतना ही आएगा, तो टोटल एनर्जी जो एक्सपेंड होगी वो उतनी होगी। यानी मैं क्या करूंगा, मैं क्यू को वी से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो मेरा वर्क डन निकल के आ जाएगा। दैट इज माई एनर्जी, ये मेरी एनर्जी भी है, है ना, क्यू वी।
Q into V, Q जाएगा वी के साथ मल्टीप्लाई होने के लिए। Q कितना? नब्बे हजार, नब्बे हजार, और V कितना है? V है चालीस, ठीक है, नौ चौक छत्तीस, एक दो तीन चार पांच, टेन की power five joule, this is heat, ये हीट आ गई, ये हीट आ गई। और ये तो ये बन रहा है भाई three point six into ten की पावर सिक्स जूल, है ना, ये बन रहा है तो। और ये क्या होता है? ये वन किलो वाट आवर के बराबर होता है। ये तो खैर मैंने ऐसे ही बता दिया आपको, छोड़ो इसको, है ना, इसको छोड़ो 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 छोड़ो, कोई नहीं, ये तो मैच हो गया तो इसलिए ऐसे बता दिया मैंने आपको, है ना, ठीक है ना भाई। हाँ तो मैं क्या कह रहा था, हाँ अब क्या निकालना, हीट आ गई, पावर निकालनी है आपको। तो पावर के लिए क्या करते हैं, पावर के लिए हम, पावर के लिए हम हीट को टाइम से <laughs> डिवाइड कर देंगे, ठीक है। हीट कितनी है, कितनी है भाई, कितनी है, थर्टी सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव, ठीक है। अरे यार इसको क्यों ना अपन किलोवाट में निकालें, अबे तो मजा आ गया भाई, ये तो मजा आ गया, किलोवाट आवर अच्छा किया निकाल लिया, three point six into ten की पावर सिक्स। ये किलोवाट आवर के अंदर क्या आई है, एनर्जी आई है, है ना, हीट एनर्जी आई है। और टाइम क्या दे रखा है, आर में दे रखा है, वन आवर, आर से आर कट गया, किलोवाट में आंसर निकल के आ गया थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स किलोवाट। देख रहे हो तुम, देख रहे हो, शातिर दिमाग देख रहे हो मेरा, है? इसको वाट में भी चेंज कर सकते हो तुम चाहो तो, power expended in the process, watt में भी चेंज कर सकते हो आप इसको, थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स, और किलो को भी चेंज करेंगे तो टेन की पावर थ्री और आ जाएगा, है ना, तो हो जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर नाइन। <laughs> कुछ समझ में आया तुमको कि नहीं आया? लग नहीं रहा तुमको कुछ आया समझ में। <laughs> दोबारा देखो, चलो आजा आजा दोबारा देख, कोई नहीं कोई नहीं, होता है होता है होता है, मुझे नहीं मजा आया तुम्हें कैसे आएगा, देखो दोबारा देखो, मुझे मजा आएगा तो तुमको मजा दिलाऊंगा, नहीं तो मैं कहां से फिर कुछ कर सकता हूं, है ना भाई। देखो दोबारा देखो, दोबारा देखो, दोबारा देखो एक बार। हमें क्या क्या निकालना है, हीट निकालनी है और पावर निकालनी है ना। और हीट एनर्जी जो है ये अपनी वर्क डन ही है, ये अपनी वर्क डन ही, जो बैटरी ने काम किया है वही काम जाकर के तो लगेगा रेजिस्टर को, है ना। तो नेट एनर्जी तो उतनी रह गई ना, नेट एनर्जी तो उतनी रह गई ना भाई। तो इसलिए आप क्या कर सकते हो, आप यहां पर वोल्टेज का फॉर्मूला लगाओ, W divide by Q, work done upon charge, ये वोल्टेज का फॉर्मूला है। तो आपको, आपको वर्क डन निकालना है तो Q इंटू we कर दो, Q इंटू we कर दो। Q दिया हुआ देखो नब्बे हजार, नब्बे हजार, V दिया हुआ आपको चालीस, ये वर्क डन आ गया नौ चौक छत्तीस, छत्तीस और एक दो तीन चार पांच, यानी टेन की पावर फाइव, है ना। दिस इज द एनर्जी, ये आपकी हीट आ गई। वर्क डन कोई मैं हीट लिख सकता हूं, ये मेरी एनर्जी आ गई, ठीक है। अब ये जो एनर्जी आई है ये तो आई है जूल में, है ना, ये तो आई है जूल में, इसको किलोवाट आवर में चेंज कर लेते हैं हम, ठीक है ना। देखो मतलब एक किलोवाट आवर के बराबर लिख लेता हूं इसको, तो ऐसे लिख सकता हूं थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स, ठीक है, जूल, और ये किसके बराबर होता है, वन किलोवाट आवर के बराबर होता है। अच्छा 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 अच्छा, ये हीट है, okay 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 okay, ये हीट आई है, अरे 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 ये हीट आई है वन किलोवाट आवर के बराबर, ठीक है। तो अब मेरी हीट निकल गई जूल में भी और किलोवाट आवर में भी। अब मेरी बारी है पावर निकालने की, है ना। और पावर क्या होता है? पावर होता है heat divide by time, rate of, rate of heat transfer, है ना। और हीट को मैं किलोवाट आवर में लिख लेता हूँ, यानी वन किलोवाट आवर लिखता हूँ इसको मैं, है ना। मैं क्यों ही लिख रहा था वो छत्तीस, कोई फायदा नहीं है। वन किलोवाट आवर लिखता हूँ, डिवाइड बाय टाइम कितना है, एक घंटा, तो घंटे से घंटा कट गया और हजार वॉट आंसर हो गया इसका, है ना। क्योंकि बहुत ज्यादा पावर आ रही थी पहले यार, है ना, बहुत ज्यादा पावर आ रही थी, तो ये पावर आ गई, ये पावर आ गई। हजार वॉट तो ठीक है, है ना, हजार वॉट तो एकदम ठीक है। और हीट जो आ गई वो थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स, तो सही है, एकदम बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं। एक फॉर्मूला ये लग गया वोल्टेज वाला, है ना, और एक फॉर्मूला लग गया पावर वाला। ओके, तरीके अनगिनत हो सकते हैं इसको करने के। कोई कोई यहाँ पर करंट निकाल सकता है क्यू डिवाइड बाय टी करके, फिर वी आई करके पुट कर सकता है पावर के अंदर, है ना, फिर उसको डिवाइड बाय टाइम या मल्टीप्लाई बाय टाइम जैसे मर्जी कर सकता है ना। तो तरीके तो बहुत सारे हैं इसको करने के। हाँ, वी आई टी बच्चा लिख रहा है यहाँ पर, वी आई टी से भी कर लेते हैं, हो सकता था उससे भी, मतलब तरीके बहुत सारे हैं करने के, है ना। कई सारे तरीके माइंड में आ गए, इसलिए वहां पर वो दिक्कत हो गई, कोई बात नहीं। दो हज़ार अठारह, टू थाउजेंड एटीन तुम्हारे साल के नजदीक आ रहे हैं अब, है ना। <laughs> बीस में तो पेपर हुए नहीं <laughs> तो उन्नीस, अठारह, सत्रह वो चल रहा है, ठीक है। चलो देखो, show how would you join, show how would you join तीन resistor each of resistor nine ohm, nine ohm के तीन रेजिस्टर हैं, नौ ओम, नौ ओम और नौ ओम के तीन रेजिस्टर हैं। ये मैंने हर बार कराया है, जब जब ELECTRICITY पढ़ाया इस तरह के क्वेश्चन मैं हमेशा लेकर के गया हूं कराने के लिए, ठीक है ना। अगर, अगर कहीं बीच में नहीं कराया तो एनसीईआरटी के डिस्कशन में कराया, कहीं ना कहीं मैंने ये क्वेश्चन हर बार लिया है, हर बार लिया है, ठीक है। चलो देखो, तो how would you join three resistor each of resistor nine ohm so that the equivalent resistance of the combination is इतना और इतना। अब ध्यान से सुनना, देखो दो रेजिस्टर्स को जोड़ने के दो तरीके होते हैं। क्या बोला, क्या बोला? दो रेजिस्टर्स को जोड़ने के दो तरीके होते हैं, ठीक है, और तीन रेजिस्टर्स को जोड़ने के चार तरीके होते हैं, ठीक है। समझ में आई बात? दो रेजिस्टर को जोड़ने के दो तरीके, कौन कौन से? सीरीज और पैरेलल। देखो अगर दो रेजिस्टर मेरे को दे रखे हो, है ना, तो मैं कैसे कैसे जोड़ सकता हूं इनको लॉजिकली, कैसे कैसे जोड़ सकता हूं? सीरीज में जोड़ लूं या पैरेलल में जोड़ लूं, ठीक, दो ही तरीके जोड़ने के। लेकिन तीन रेजिस्टर को जोड़ने के चार तरीके होते हैं, ठीक है, तीन रेजिस्टर को जोड़ने के चार तरीके होते हैं। मेरे पास मान लो तीन रेजिस्टर हैं, ये, ये और ये, तो इसको जोड़ने के चार तरीके, कौन कौन सा? प्योर सीरीज, प्योर पैरेलल, ये तो दो तरीके पता ही है आपको। इसके अलावा तीसरा लॉजिकल तरीका भी है, ये, ये, और चौथा लॉजिकल तरीका भी देखो।
इसके अलावा कोई पांचवा तरीका नहीं है जोड़ने का, इसके अलावा कोई पांचवा तरीका नहीं है जोड़ने का, यही चार तरीके हैं, यही चार तरीके हैं जोड़ने के तीन रेजिस्टर को। तो अब ये कह रहा है कि नौ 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 ओम है ये, है ना, और सीरीज में जोड़ू अगर, अब तू देख सॉल्व कर रहा हूं फटाफट धड़ाधड़, नाइन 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 सीरीज में जुड़ेगा तो आएगा सत्ताईस ओम। क्या सत्ताईस ऑप्शन में है? नहीं, रिजेक्टेड। वह नौ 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 को ऐड करेगा सत्ताईस आएगा ना, सत्ताईस है ही नहीं भाई ऑप्शंस के अंदर, है ना। हमारे तो साढ़े तेरह और छह है, साढ़े तेरह बनाओ या छह बनाओ तो मजा आए। तुमने सत्ताईस बना दिया, सत्ताईस बना दिया तो फिर ये रिजेक्टेड माल है, है ना, इसको अपन साइड करते हैं। नाइन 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 आ गया तो one by nine, one by nine, one by nine, three by nine, पलट दोगे नाइन बाय थ्री, तीन तीन नौ हो जाएगा। देखो करके दिखा रहा हूँ, one by nine, one by nine, one by nine मिलके होगा थ्री बाय नाइन। इसको पलटना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर वन बाय आर है। इतना तो आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए यार, है ना, होगी आई होप। तो one by nine, one one three by nine हो गया, पलट दोगे तो नाइन बाय थ्री हो गया, है ना, नाइन बाय थ्री हो गया, कटेगा तो क्या आएगा, तीन ओम आएगा, तो तीन ओम भी नहीं है ऑप्शन में, तीन ओम भी नहीं है ऑप्शन में, तो सत्ताईस ओम भी नहीं है, कैंसिल, तीन ओम भी नहीं है, कैंसिल, यानी यही दो आपको आंसर देंगे, यही दो हैं जो आपको आंसर देंगे। कैसे, ये देखो नाइन नाइन नाइन, इन नौ नौ का आंसर होगा साढ़े चार, करके देख लो। इस नाइन नाइन का पैरेलल होगा फोर पॉइंट फाइव। मुझे कैसे पता चला? शॉर्टकट एक दिखा रहा हूं, सुनो। जब दो रेजिस्टर दे रखे हो, दोनों ही पैरेलल हो और दोनों ही इक्वल हो, क्या बोला? जब दो रेजिस्टर दे रखे हो, दो से ज्यादा नहीं चलेगा ये काम, दो दे रखे हो, पैरेलल में हो और इक्वल हो, दो हो पैरेलल हो इक्वल हो, तो क्या करो, किसी भी एक का आधा कर दो, साढ़े चार आ गया। किसी भी एक का क्या कर दो, आधा कर दो, तो नौ का आधा क्या होता है, साढ़े चार होता है, है ना। तो इसलिए आंसर क्या आ गया, ये वाला तो नौ ऐसे का ऐसा ही है, ये वाला नौ ऐसे का ऐसा ही है, इन नौ नौ का आंसर क्या आ गया, साढ़े चार आ गया, four point five, four point five, है ना। अब ये सीरीज हो गया, सीरीज में सीधा सीधा ऐड कर दो इसको, तो आंसर आता है साढ़े तेरह, साढ़े तेरह, यानी मुझे फर्स्ट पार्ट मिल गया मेरा, है ना, मुझे मेरा फर्स्ट पार्ट मिल गया, ठीक है। इसको देख, अब इसको देख, ये नाइन, ये नाइन और ये नाइन, ये नौ और नौ क्या है, अठारह है, है ना, नौ नौ क्या है, अठारह है, तो अठारह ऊपर है ना और नौ नीचे, अठारह ऊपर नौ नीचे, पैरेलल है तो पैरेलल को सॉल्व कर लो आप, वन बाय एटीन और वन बाय नाइन, है ना, तो ये पूरा डिवाइड बाय एटीन हो जाएगा, ये वन है, ये टू है, तो ये हो जाएगा थ्री बाय एटीन, कटेगा तो आएगा सिक्स, वन बाय सिक्स पलट दोगे तो सिक्स ओम आ जाएगा, तो सिक्स ओम भी आ गया। तो इनसे आपके आंसर निकलने वाले हैं, ठीक है। तो अब बच्चा पूछता है कि कैसे लिख के आऊं सर इसका आंसर मैं, इसका आंसर मैं लिख के कैसे आऊं? तो इसको तूने लिख के नहीं आना, शो करके आना है। मतलब आपको ये नहीं दिखाना ऑब्वियसली, लेकिन ये कनेक्शन, ये कनेक्शन दिखाना पड़ेगा अपनी शीट के अंदर, कैलकुलेशन दिखानी पड़ेगी अपनी शीट के अंदर। और चाहो तो ये चीज लिख भी सकते हो जो यहां पर आप लिख रहे हो कि one in parallel, two in series, two in series, one in parallel, वो फलानी चीजें आप लिख सकते हो चाहो तो। लेकिन शो करने का मतलब होता है डायग्राम बनाना और आगे कैलकुलेशन दिखाना, डायग्राम बनाना, आगे कैलकुलेशन दिखाना। तो ये डिस्क्रिप्टिव पेपर में करके आना एमसीक्यू वालों।
2019 का क्वेश्चन है, देखो तुम्हारे साल की तरफ आगे आगे बढ़ रहे हैं हम। Study the circuit of figure, ये क्या क्वेश्चन हो, study the circuit of figure and find out current in 12 ohm. इसके अंदर करंट निकालना आपको कितना होगा, ये 12 ओम का रेजिस्टर है ना, इसमें करंट कितना चलेगा ये निकालना आपको, ठीक है। Difference in the reading of A one and A two if any, फुद्दू क्वेश्चन एकदम एकदम ही लल्लू सवाल है। कह रहा है, कह रहा है ए वन और ए टू के रीडिंग्स में क्या डिफरेंस आएगा। बच्चा पता है क्या सोचता है, बच्चे के मन में एक मिसकंसेप्शन रहता है, मैं बताता हूं क्या मिसकंसेप्शन रहता है उसके मन में। उसके मन में ये रहता है कि सर अभी करंट यहां से चला है, यहां से चला है, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, ऐसे चलेगा, है ना। तो यहां पर रीडिंग ज्यादा आएगी, लेकिन यहां से ना सर रेजिस्टेंस आ गई है तो करंट कुछ कम हो जाएगा, तो सर कम होकर के यहां आएगा, यहां रीडिंग कुछ कम आएगी। एक तो ये मिसकंसेप्शन रहती है, ठीक है। जबकि मैं ये बात 25 बार बोलता हूं, स्कूल की मैडम भी 25 बार बोलती होगी, और जगह जाकर के देखते होगे वो भी 100 बार इस बात को बोलते होंगे कि सीरीज में करंट सेम रहता है, सीरीज में करंट सेम रहता है। तो जितना करंट ए वन में रिकॉर्ड होगा उतना ही करंट ए टू में रिकॉर्ड होगा, है ना। लेकिन बच्चे के मन में पता नहीं क्या था, कोई नदी बह रही हो कि नदी सर यहां से निकली है, बाढ़ अभी यहां पहुंची है, अभी इस वाले गांव में बाढ़ पहुंचनी बाकी है और फिर इस वाले गांव में पहुंचेगी तो हम यहां से भग लेंगे। भाई ये बाढ़ नहीं है, करंट बाढ़ नहीं होती इलेक्ट्रॉन्स की, ठीक है ना। ये बाढ़ कुछ इस तरह की, मतलब है तो एक तरह की बाढ़ ही है, तो एक तरह की फ्लड ही, लेकिन इस तरह की फ्लड है कि यहां पर भी है, उसी मोमेंट पर यहां पर भी है, उसी मोमेंट पर यहां पर भी है, उसी मोमेंट पर। ये नहीं होता, ये नहीं होता कि भंडारा खाने के लिए घर से निकले हैं तो यहां भी पहुंचे हैं, है ना, यहां अभी पहुंचे हैं, इधर पहुंचे हैं, इधर नहीं पहुंचे अभी। तो भाई एक काम किया करो ना, स्विच ऑन किया करो, स्विच ऑन किया करो, है ना। स्विच ऑन करते ही यहां हाथ लगा लिया करो, बैटरी के पीछे यहां हाथ लगा लो, करंट थोड़ी लगेगा, करंट तो भी यहां से चला है ना, अभी तो यहां से चला है ना, वो तो कल तक पहुंचेगा यहाँ, एक साल लगेगा पहुंचने में, हाथ लगाए रखो यहाँ मस्त। <laughs> ऐसा तो नहीं करते, इतना दिमाग है फिर ये क्यों, मतलब ये क्यों समझाना पड़ता है बार बार कि सीरीज के अंदर करंट सेम रहता है। हाथ लगा के देख ले, अगर सीरीज में करंट सेम लगता है तेरे को तो सेम लगेगा, जितना बड़ा झटका इधर से लगेगा उतना बड़ा झटका यहां से लगेगा। एक साथ करंट पूरे तार में चलता है, ये नहीं कि यहां से निकला और परसों पहुंचेगा यहां तक, ऐसा नहीं हो रहा है ना। ऐसा क्यों नहीं हो रहा बताता हूं, ऐसा क्यों नहीं हो रहा बताता हूं, क्योंकि बेटा जी जो ये नेगेटिव वाला है ना, ये भी अपनी तरफ से फोर्स लगा रहा है और पॉजिटिव वाला भी अपनी तरफ से फोर्स लगा रहा है। जबकि जब नदी बहती है तो ऐसा नहीं होता, जब कोई नदी निकलती है पहाड़ों से तो पहाड़ पिघल रहा है, ग्लेशियर पिघल रहा है, ग्लेशियर के अब ज्योग्राफी पे आते हैं, है ना, ग्लेशियर पिघल रहा है, ग्लेशियर पिघल रहा है तो ऊपर से प्रेशर आ रहा है, है ना, प्रेशर ऊपर से आ रहा है। समुंदर नहीं चाह रहा कि मैं खींचूं, समझ रहे हो ना, समुंदर नहीं खींच रहा, लेकिन यहां से दोनों कर रहे हैं अपना अपना काम। ये वाला टर्मिनल धक्के मार रहा है, मतलब करंट आगे बढ़ रहा है, और यहां से करंट वापस भी आ रहा है, दोनों टर्मिनल अपनी अपनी ख्वाहिश पूरी कर रहे हैं यहां पर, जबकि इधर ऐसा नहीं है। तो प्लीज समझो आप इस बात को।
ठीक है, ये सीरीज का मतलब, सीरीज का मतलब सेम तो सेम, ऐसा नहीं कि यहाँ से आज करंट निकला कल पहुंचेगा, यहाँ पर खड़े हो जाते हैं मस्त हाथ में पकड़ के इसको तार को, करंट लगेगा बढ़िया वाला, मजा आ जाएगा तुमको, ठीक है ना। तो समझ लेना इस बात को कि जितना करंट ए वन में उतना ही करंट ए टू में। अब पूछ रहा है कितना करंट होगा तो वो भी निकाल लेते हैं। देखो भाई ये चौबीस चौबीस है, अभी अभी तरीका बताया इसको सॉल्व करने का, क्या क्या दोनों बराबर, दोनों पैरेलल, दोनों इक्वल, मतलब इक्वल तो बराबर हो गया है ना, दो रेजिस्टर दोनों पैरेलल दोनों इक्वल, है ना, दो रेजिस्टर दोनों पैरेलल दोनों इक्वल। तो क्या करते हैं, किसी भी एक का आधा कर दो, किसी भी एक का आधा कर दो, क्या हो जाएगा, बारह ओम हो जाएगा, है ना, बारह ओम हो जाएगा। तो इसका, इसका नेट आंसर क्या आ गया, बारह आ गया। इसका नेट आंसर क्या आ गया, बारह ओम आ गया, ठीक है। तो ये बारह ओम है, ये बारह ओम है, वो वाला ही बारह ओम है, वैसे लगा हुआ ये, यही बारह ओम है। और बैटरी कितनी लगी हुई है, बैटरी लगी हुई है छह वोल्ट की, बैटरी लगी है छह वोल्ट की, बारह बारह चौबीस, तो ट्वेंटी फोर ओम आंसर हो गया, क्योंकि ये सीरीज है, ये तो दिख रहा होगा सीरीज है भाई, ये तो पैरेलल नहीं बोलोगे ना। हाँ भाई, उड़ान कबूतरों वॉरियर्स, बारह है, बारह बारह चौबीस हो जाएगा सीरीज में, है ना। और वोल्टेज कितनी है, वोल्टेज है छह वोल्ट, तो करंट निकाल बेटा, करंट होता है वी बाई आर, क्योंकि V is equal to I R, तो वी कितना है छह और चौबीस, ये कटेगा तो आएगा one by four, one by four ampere, इतना करंट है। तो उतना ही ये भी रिकॉर्ड करेगा, उतना ही ये भी रिकॉर्ड करेगा, उतना ही इसमें भी घुसेगा, उतना ही इस प्लग की से होता हुआ जाएगा मस्त एकदम, है ना, उतना ही फिर इस बैटरी में घुसेगा, उतना ही फिर निकलेगा, तो ये चलता रहेगा, ये चलता रहेगा, है ना। बात आ गई समझ में, ठीक है। दिल क्यों बना रहे हो इतने, क्या हो गया, प्यार आ रहा ज्यादा। सीबीएसई दो हज़ार उन्नीस, on what factors does the resistance, ये देखो हर साल हर दूसरे साल में क्वेश्चन देखने को मिलता ही है, है ना। और ऑब्वियसली मैं रिपीटेड सवालों को लेकर के नहीं आया, क्या ही फायदा रिपीटेड सवालों को ला करके, अलग अलग वैरायटी दिखा रहा हूं आपको, और आपको दिख रही कितनी टुच्ची वैरायटी है। कुछ एक आधा क्वेश्चन भिड़ता है तो भिड़ता है, सिर में दर्द करता है, बाकी कोई सिर दर्द नहीं करेगा, बाकी मक्खन की तरह निकल जाएंगे। फिजिक्स बहुत आसान है, ठीक है। चलो देखो, on what factors does the resistance of a conductor depend, किन किन बातों पर, या फिर list the factors on which the resistance, एक ही बात है ये, है ना। तो फर्स्ट है length of the wire, length of the conductor, ठीक है ना, एल बोलते हैं जिसको अपन। दूसरा है cross sectional area of the conductor, ठीक है। तीसरा है मटेरियल ऑफ द कंडक्टर, जिसको हम क्या बोलते हैं, रेजिस्टिविटी, रो, है ना। और चौथा टेम्परेचर, जो फॉर्मूले में नहीं दिखता, गौण रूप से भागीदार है, गौणिक रूप से भागीदार है, टेम्परेचर ऑफ द कंडक्टर।
ठीक है ना। इनडायरेक्टली डिपेंड करता है, मतलब रो डिपेंड करता है टी पर, फिर रो आगे डिपेंड करता है, इस तरीके से बनता है। और साथ साथ प्रोपोर्शनैलिटी भी लिख देना, तुम्हारा कुछ जा नहीं रहा लिखने में, इतने भी आलसी मत बनो, प्रोपोर्शनैलिटी लिख दिया करो साइड में, है ना। और चाहो तो एक्सप्लेन, एक्सप्लेन मतलब पैराग्राफ में एक्सप्लेन मत करना, वन लाइन एक्सप्लेनेशन दे सकते हो आप इसकी। वन लाइन एक्सप्लेनेशन मतलब क्या कि resistance is directly proportional to length of the conductor, resistance is inversely proportional to the area of the area of the cross section of the conductor, ऐसे इस तरह से देना तुमने आंसर, समझ गए? हाँ, है ना। और फिर इसको आप कंबाइन करके लिख सकते हो R is equal to rho L by A, ठीक है। ये फॉर्मूला रहता है रेजिस्टेंस का, अपना निजी फॉर्मूला है उसका, ठीक है। तो ये सारी बातें जानते हो आप यार, कोई नई बात नहीं है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर निकालो, हम जल ग्रहण करते हैं इतने, रात्रि जल मिलेगा, जल पिला दो, मिक्स गर्म ना करो बहुत, ठीक ठाक देना, ठीक ठाक देना, ज्यादा गर्म भी नहीं ज्यादा ठंडा भी नहीं, रूम टेम्परेचर। चिप्स नहीं खाने देवेश, नहीं चिप्स नहीं खाने, केला खाओ। देखो हम तो केला भी नहीं खा रहे, जल पी रहे हम। अबे नमस्ते चल रही है अभी तक, नमस्ते आंसर दो यार। यश तिवारी कह रहा है गर्म पियो, गर्म पानी नहीं पिया जाता मेरे से, और ठंडा भी नहीं पीता मैं पूरे साल। क्या क्या कमेंट करते हो यार तुम भी यार। दो लैंप है देखो भाई, लैंप माने बल्ब होता है, है ना। One rated at hundred watt, two hundred volt, ठीक है। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ भाई कुछ मिस प्रिंटिंग है, है ना, कुछ मिस प्रिंटिंग है। ये ये टू ट्वेंटी वोल्ट ही सही है, दो सौ बीस वोल्ट ही होना चाहिए इसको, ठीक है। होता है, होता है, कोई नहीं, होता रहता है, होता रहता है, ठीक है। दो सौ, दो सौ बीस वोल्ट है, क्योंकि कनेक्शन भी दो सौ बीस पे ही किया है, तो वो इतना ऐसा क्वेश्चन नहीं देने वाला आपको कि दो सौ पे निकलवाए फिर दो सौ बीस पे कनेक्ट करवाए। No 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 no, he is not that harmful, इतना भी बुरा इंसान नहीं है बोर्ड बनाने वाला। तो ये दो सौ बीस होगा, दो सौ गलती से टाइप हो गया, ठीक है ना। वैसे अगर ये दो सौ भी होता तो भी अपने को कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला था, तरीका ही ऐसा अपना सॉल्व करने का इसको।
तरीका ही ऐसा है अपना सॉल्व करने का इसको तो कि खास कोई फर्क पड़ने वाला था नहीं, कोई बात नहीं, करते हैं। लेकिन देखो दो बल्ब हैं, एक 100 वाट का है 220 वोल्ट पर जुड़े और दूसरा 60 वाट का है 220 वोल्ट पर जुड़े। मैं 220 लेके कर देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो कह रहा है कि पैरेलल में जुड़े मेन सप्लाई से, मेन सप्लाई का मतलब होता है किसी वोल्टेज से जुड़े, और वो वोल्टेज कितनी है 220 वोल्ट की है, तो फिर वो दोनों मिल करके कितना करंट निकालेंगे। दो बल्ब जुड़े हुए हैं पैरेलल के अंदर एक वोल्टेज से, मिल के कितना करंट निकालेंगे ये आपको फाइंड करना है। आओ देखो कैसे करेंगे। ऐसा भैया, एक जो अपना प्यारा बल्ब है, है ना, उसकी पावर 100 वाट है और वोल्टेज है 220, ठीक है। ऐसी दूसरा वाला जो बल्ब है, है ना, उसकी पावर 60 वाट है, है ना, और वोल्टेज है 220। और अगर 200 भी होती है, लेट अस सपोज 200 ही होती है, ठीक है ना, 200 होती मान लो अगर ये, तो भी अपन रेजिस्टेंस निकाल सकते थे दोनों की सेपरेट सेपरेट, हाँ कि ना, हाँ कि ना, दोनों की रेजिस्टेंस हम तब भी निकाल सकते थे। और फिर उस रेजिस्टेंस को हम पैरेलल में रखते, है ना, उस रेजिस्टेंस को हम ऐसे पैरेलल में रखते, किससे, एक वोल्टेज से जो कि कितनी है 220 वोल्ट की, है ना, और करंट निकाल लेते उससे कितना है, क्या दिक्कत थी, हो सकता था ये काम, है ना, ये काम हो सकता था, ठीक है। पर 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 यहां पर 220 वोल्ट अगर हमने लिया हुआ है, ठीक है, 220 वोल्ट हमने अगर लिया हुआ है और हमने इसको पैरेलल में कनेक्ट किया हुआ है, देखो जरा, एक बल्ब ये रहा, एक बल्ब ये रहा, दोनों पैरेलल में कनेक्ट हैं और कितनी वोल्टेज से कनेक्ट हैं, 220 ही वोल्ट से ये कनेक्ट हैं, ठीक है, 220 ही वोल्टेज पर ये कनेक्ट हैं। तो 220 वोल्ट इस पर भी पड़ रही है और 220 वोल्ट इस पर भी पड़ रही है, ठीक है ना। यहां तक, यहां तक सारी बात ओके है, ठीक है। 220 वोल्ट यहां भी पड़ रही है, 220 वोल्ट यहां भी पड़ रही है, ठीक है ना। तो ये भी अपने फुल पोटेंशियल से जलेगा यानी 60 वाट से जलेगा, और ये भी अपने फुल पोटेंशियल से जलेगा यानी 100 वाट से जलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो अपने पास फिलहाल क्या क्या है, अपने पास इसकी वोल्टेज है कितनी, 220 वोल्ट, क्यों, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज सेम रहती है, पैरेलल में वोल्टेज सेम रहती है। ऐसे यहां पर भी कितनी है, यहां पर भी 220 वोल्ट है, क्यों, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज सेम रहती है। तो अपने पास क्या क्या है, अपने पास P है, V है, P है, V है, I निकाल लेंगे, I निकाल लेंगे। देखो कैसे निकालेंगे, P is equal to V I, formula आपने देखा हुआ ऑलरेडी, पावर का फॉर्मूला है ये, है ना, P is equal to V I। तो इसका I निकल जाएगा, वहां से निकालता हूं, पॉजिटिव ही है ना भाई, यहां से निकालता हूं, तो इसका I1 निकल जाएगा, इसका I2 निकल जाएगा, दोनों को जोड़ दोगे, है ना, दोनों को जोड़ दोगे तो I1 प्लस I2 जो होगा वो आपका टोटल करंट होगा, ठीक है ना। I1 प्लस I2 जो होगा वो आपका टोटल I करंट होगा, क्योंकि इसमें I1 चल रहा है, इसमें I2 चल रहा है, ऊपर से चल करके जो आया वो I1 आया, नीचे से चल करके जो आया वो I2 आया, दोनों को ऐड कर देंगे तो I निकल के आ जाएगा। तो पावर का फॉर्मूला लगाते हैं P is equal to V I, ये 60 है, ये 220 है और ये I1 है, है ना। फिर ऐसे ही ये 100 है, ये 220 है, ये I2 है, है ना। I1 भी निकल आया कितना, 60 बटा 220 एम्पियर, और I2 भी निकल आया।
सौ बटा दो सौ बीस एम्पियर, है ना? 60 ओवर 220 एम्पियर और 100 ओवर 220 एम्पियर दोनों करंट निकल के आ गए, दोनों को ऐड कर देंगे, ठीक है ना? दोनों को जोड़ देंगे, जोड़ देंगे तो आई आ जाएगा I one plus I two, है ना? कितना कितना? साठ बटा में दो सौ बीस प्लस एक एक सौ दस नहीं, सौ है, सौ बटा में दो सौ बीस, ठीक है? तो यह हो जाएगा एक सौ साठ डिवाइड बाय टू ट्वेंटी कटेगा तो ग्यारह और आठ, आठ बटा ग्यारह एम्पियर, एट अपॉन इलेवन एम्पियर, ठीक है ना? Previous Year Questions है, बहुत मशहूर, हर साल कराता हूं मैं इस क्वेश्चन को। डिफाइन द टर्म वोल्ट, ठीक है? वोल्ट की डेफिनेशन आपको देनी है, है ना? तो आप ये बताओगे वोल्ट जो है वो ऐसा यूनिट है वोल्टेज की, है ना? ऐसा यूनिट ऑफ वोल्टेज है। और, और क्या बताओगे आप? ये बताओगे कि वर्क डन जब किया जाता है किसी चार्ज पर, है ना, work done per unit charge जब किया जाता है, ठीक है, तो उसी को वोल्टेज कहते हैं, उसी का नाम वोल्टेज है, ठीक है ना। और फिर क्या आ रहा है, स्टेट द रिलेशन, स्टेट है सिर्फ, कोई फाइंड नहीं करना, प्रूव नहीं करना, स्टेटमेंट देनी है आपको, बस स्टेट करना है। स्टेट करने का मतलब खाली आपको लिखना है कि किस तरीके से वो है। तो स्टेट लिखने के लिए ए पार्ट हो गया, बी पार्ट के अंदर स्टेट, ठीक है। तो ये हो जाता है वोल्टेज इज इक्वल टू पूरा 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 potential difference, potential difference is equal to क्या होता है, वर्क डन अपॉन चार्ज, तो ऊपर वर्क अपॉन में चार्ज, ठीक है जी। और V is equal to W over Q, okay जी। इस तरीके से आपने इसको लिखना है, ठीक है। बस जयराम जी की। विच ऑफ द, इसका आंसर करो भाई जल्दी से, इसका आंसर करो जल्दी से। लर्नर इज नोन कह रहा है दो सौ लेकर कैसे करेंगे, अभी बताया तेरे को मैंने। इसको अगर तू दो सौ लेगा, ठीक है ना, इसको अगर तू दो सौ लेगा तो इन दोनों की हेल्प से आर निकाल लियो, इन दोनों की हेल्प से आर निकाल लियो। ये आर वन, ये आर टू पैरेलल में लगे हुए हैं। पैरेलल का फॉर्मूला लगाएगा one over R one upon में one over R two, net R आ जाएगा निकल करके, है ना, टोटल आर आ जाएगा निकल करके। आर वन यहां से निकाल लिया, are to यहां से निकाल लिया, पुट किया, आर नेट निकल गया, ठीक। उसके बाद टोटल आर आपके पास आ चुका है, टोटल we आपको पता है दो सौ बीस है, टोटल we आपको पता है दो सौ बीस है, तो करंट निकल के आ जाएगा we by are से, ठीक है। कुछ नहीं था, बहुत बहुत सिंपल है, बहुत बहुत सिंपल, ठीक है। हाँ जी, which of the following substance has lowest electrical resistivity at, ये मेरे ख्याल आपको शायद ही पता हो, शायद ही पता हो। आयरन नहीं है बेटा, एल्युमिनियम है। एल्युमिनियम को ज्यादा यूज करते हैं वायर के फॉर्म में। अगर थोड़ी बहुत भी प्रैक्टिकल नॉलेज किताबों से बाहर की होगी तुमको, तुमको पता होगा कि वायर कॉपर की बनती है, वायर एल्युमिनियम की बनती है, ठीक है ना। और बाकी अलॉयज में बनती है मैंगनीन की, नाइक्रोम की वगैरह वगैरह, ठीक है ना। तो वायर बेसिकली इन दोनों की बनती है। कभी कैल्शियम की वायर बनती देखी है, मैग्नीशियम की वायर बनती देखी है, सोडियम पोटेशियम नहीं बनती, हाईली रिएक्टिव मेटल है बहुत ज्यादा। तो ये बहुत ज्यादा रिएक्टिव भी ना हो, बहुत कम रिएक्टिव भी ना हो। आयरन जो है वो बहुत कम रिएक्टिव है। आयरन अगर आपके माइंड में आ रहा है तो बहुत कम रिएक्टिव है as compare to aluminium. Aluminium की कंडक्टिविटी ज्यादा है आयरन से, इसलिए एल्यूमिनियम को चूज किया जाता है, है ना, एल्यूमिनियम को चूज किया जाता है वायर बनाने के लिए, क्योंकि उसकी इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी यानी रो जो है वो कम रहता है। और इस, ये तो नॉन मेटल है, ये तो नॉन मेटल है, इसका रो तो बहुत बहुत ज्यादा होगा, और ये एक अलॉय है, इसका भी रो ज्यादा होगा। तो अपने को कम रो वाले चुनने थे, है ना, अपने को कम रो वाले चुनने थे। हम सिल्वर की वायर बनाएंगे, वाह शेख हो, दुबई के शेख हो क्या तुम? हाँ, ये भाई वेस्ट बंगाल बोर्ड का क्वेश्चन है, जैसे ये मध्य प्रदेश बोर्ड था, कुछ मध्य प्रदेश वाले बच्चे यहाँ खुश हो गए एकदम से, है ना, मध्य प्रदेश आ गया, है ना। वैसे भी एमसीक्यू आता तो भाई <laughs> नाच उठते हो तुम, और एमसीक्यू, एमसीक्यू बचा लिया हमको, बचा लिया। <laughs> एमसीक्यू, एमसीक्यू देख करके अलग ही खुशी मिलती है तुमको। वेस्ट बंगाल का क्वेश्चन है ये, कुछ cbse बोर्ड के पर्सपेक्टिव से बाहर जाएगा थोड़ा सा, लेकिन कोई बात नहीं, वेस्ट बंगाल वाला बच्चा इसको रिलेट कर लेगा। देखो इसमें बोल रहा है कि वोल्ट पर मीटर क्या होता है, ठीक है, वोल्ट पर मीटर क्या होता है, वी एम माइनस वन लिखा हुआ है ना, सब बच्चों को समझ में नहीं आएगा क्योंकि सिलेबस में ही नहीं है आपके। <laughs> सिलेबस में नहीं तो कहां समझ में आएगा, ठीक है ना। तो ये ट्वेल्थ में आएगा आपको, cbse के ट्वेल्थ में है ये, ट्वेल्थ cbse, लेकिन डब्ल्यू बी बी एस सी में है तो कोई बात नहीं, सुन लो, कोई बात नहीं, सुन लो, ठीक है। तो वोल्टेज पर मीटर, पर मीटर पूछ रहा है, वोल्टेज पर यूनिट लेंथ पूछ रहा है ये, है ना। ये इलेक्ट्रिकल, ये इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बोलते हैं इसको। इसका बी ऑप्शन सही है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बोलते हैं इसको। ए आंसर नहीं है इसका, ए आंसर नहीं है ना, डी भी नहीं है, डी भी नहीं है। शाबाश, बहुत अच्छे तुक्के लगा रहे हो, और अच्छे तुक्के लगाओ। ई एफ जी एच भी दिख रहे होंगे यहाँ तुमको, है ना, ई एफ जी एच भी दिख रहे होंगे। किसी ने किसी किसी ने बी नहीं बोला, अब बी बोलना स्टार्ट किया है। ये तो <laughs> ए सी डी सब चल रहा था, है ना। तो वी बाय एम जो होता है वो ये होता है। कहां से आया ये? तो एक फॉर्मूला होता है, क्यों ही लिख रहा हूं मैं उस पर, ये, ठीक है ना, <laughs> ये फॉर्मूला होता है। This is voltage, potential difference है ये, ठीक है, ये पोटेंशियल डिफरेंस है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बोलते हैं इसको, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। बंगालियों सुन रहे हो, हैं मिष्टी दोई, प्यारे प्यारे बच्चों। डीआर, डीआर क्या है? डीआर लेंथ है, ठीक है। तो बंगाली बच्चों के लिए ये फॉर्मूला रिलेट कर पा रहे होंगे वो, है ना। dV is equal to E dot D R. तो यहां पर भी देखो आप, ये V बाय एल है, ये V बाय एल है, because this is length, this is length, this is distance होता है, वैसे लेंथ नहीं होती है, डिस्टेंस चलता है कोई नहीं, है ना। तो ये ई और एल हो गया, ई एल हो गया वी, ठीक है ना। तो बस एल नीचे जाएगा इसके, ई और एल है ना, ये ई और एल वी के बराबर है, ई और एल वी के बराबर है, तो एल जैसे नीचे जाएगा तो वी बाय एल हो जाएगा, वी बाय एल हो जाएगा तो वी V divide by metre, voltage divide by metre which is voltage metre minus one. ठीक है, बढ़ते हैं आगे, ज्यादातर बच्चे cbse वाले हैं। एमपी, एमपी बोर्ड, एमपी बोर्ड भाई आठ बजने को आए, जल्दी करो, संयम सर ने बुलाया मुझे नौ बजे, नौ बजे लाइव जाना है मुझको इंस्टाग्राम पे, ने बुलाया है। <laughs> बांधव कह रहा है ये बहुत टफ है। अबे फॉर्मूला ही तो था, और क्या था, फॉर्मूला से यूनिट बना रखा है। <laughs> चलो देखो, दो वायर हैं सेम मटेरियल की, एक ही मटेरियल है माने रो सेम है बेटा, ठीक है। You can relate cbse people और cbse people, you can relate cbse people, cbse people, you can relate, है ना। तो रो तो सेम है लेकिन लंबाइयाँ एक की एल है दूसरे की टू एल है, ठीक है। तो भाई ठीक है, एक को आर वन ले लेते हैं, एक को आर टू ले लेते हैं। आर वन का भी मतलब सबका ही आर जो होता है वो तो रो एल बाय ए ही होता है, है ना, रो एल बाय ई होता है। तो आर वन का होगा रो एल बाय एरिया क्या है, फोर ए है, ठीक। और दूसरे वाले का क्या है, रो, रो तो सेम ही है, क्या एल से एल कट गया, ए से ए कट गया, क्या बचा भाई, क्या बच रहा है, ये बच रहा है R one by R two is equal to, ऊपर जो वन बाय फोर है नीचे ले जाएगा, टू से मल्टीपल होना है, वन बाय एट हो जाएगा ये, one is to eight. D कैसे आंसर करते हो यार तुम, है? डी कैसे आंसर करते हो, डी कैसे आंसर करते हो भाई? क्या चार दूनी आठ, फोर नीचे वन बाय फोर जाके इससे मल्टीप्लाई होगा, चार दूनी आठ हो जाएगा, क्या कर रहे हो, डी कैसे आंसर कर रहे हो? चलो आगे चलो, मध्य प्रदेश बोर्ड, <laughs> भाई साहब देख रहे हो तुम, एमपी बोर्ड, सीएम सर का प्रकोप देख रहे हो तुम। <laughs> डी फॉर दादा, करो इसको, करो इसको, एक और एमपी बोर्ड, चलो माइक करता है इसको, ठीक है ना, मैं झुकेगा नहीं, <laughs> माइक करेगा इसको। देख, wire of resistance R is stretched to thrice of its original length, तो अगर लंबाई तीन गुना बढ़ गई है तो एरिया भी साथ साथ तीन गुना घट जाएगा, यानी, यानी अगर लेंथ हो गई है थ्री एल, थ्री एल है ना, लंबाई खींच के बढ़ाई गई है, लिखा हुआ है साफ साफ स्ट्रेच्ड वर्ड लिखा हुआ है, खींच के लंबाई बढ़ाई गई है तो लेंथ तीन गुना और एरिया, एरिया उसी हिसाब से हो जाएगा ए डिवाइड बाय थ्री, ठीक है। तो इनको यूज करके अगर मैं आर बना रहा हूं यानी रो एल बाय ए बना रहा हूं, तो इन दोनों को यूज करके मैं क्या बनाऊंगा, मैं बनाऊंगा R dash is equal to rho three L upon A by three, ये तीन ऊपर जाएगा तो नौ हो जाएगा, nine times rho L by A हो जाएगा ये, है ना। और रो एल बाय ए खुद क्या था, पुराना वाला आर था, तो बस ये हो गया नाइन आर, आर डैश हो गया नाइन आर। नाइन आर के अलावा कोई और आंसर आया अगर, नाइन आर के अलावा और कोई आंसर आया अगर, तो एमपी बोर्ड में ही तुम्हारी भर्ती करवा दूंगा cbse वालों की। इतना आसान क्वेश्चन, इतना आसान क्वेश्चन। एमसीक्यू में तो भाई पागल हो जाते हो एकदम ही भाई, <laughs> एकदम ही कहीं से एनर्जी निकल के आ जाती तुम्हारे अंदर से। उत्तर प्रदेश यूपी बोर्ड, ये <laughs> लो खुश हो जाओ, खुश हो जाओ, यूपी बोर्ड भी है। हाँ अभी अभी चुनाव चल रहा है, अभी किसी की सरकार नहीं है भाई, है भाई, अभी किसी की सरकार नहीं है, अभी वो लगा हुआ है, क्या बोलते हैं उसको, चुनाव संहिता, है ना, चुनाव संहिता लगी हुई है अभी। अभी सिर्फ राज चलेगा तो इलेक्शन कमीशन का चलेगा, ठीक है। बताओ, सही आंसर दे रहे हैं बच्चे बहुत सारे। Opposition of flow of electric current क्या होता है, रेजिस्टेंस होती है, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। इलेक्ट्रिक करंट के में ऑपोजिशन अगर आती है, ऑपोजिशन का मतलब पार्लियामेंट वाली ऑपोजिशन मत समझ लेना तुम, एसएसटी मुझे पता है बहुत ज्यादा पढ़ लिया तुम लोगों ने, है ना, लेकिन यहाँ पर करंट के ऑपोजिशन की बात करी गई है कि करंट के फ्लो को कौन रोकता है, तो रेजिस्टेंस रोकती है। इससे सिंपल क्या आंसर दे भाई। लो जी एक और क्वेश्चन लो, एक और क्वेश्चन लो। देखो इस क्वेश्चन को देखो भाई, इस क्वेश्चन को देखो, सुनना जरा मेरे करने का तरीका, तुम सब कर लोगे इसको, तुम सब महारथी हो, PW महारथी, तुम सब WARRIOR, सारे कबूतर, सब तुम, तुम सब कुछ हो, बस एक बार मेरा तरीका भी देख लो इसको करने का। देखो ये दस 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 है तो तीस हो गया, ये बीस है और ये बीस और बीस चालीस है, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये कुछ ऐसा है, ये कुछ ऐसा है कि ऊपर तीस है, है ना, हो तुम फन्ने खान, लेकिन देखो ये बीस है और ये क्या है, बीस और बीस चालीस है, ठीक है। तो कभी भी आंसर पैरेलल के अंदर, इसको पैरेलली सॉल्व करना ना आपने, तो कभी भी आंसर बीस से बड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि पैरेलल में आंसर हमेशा छोटे से भी छोटा होता है। ये मैंने आपको बताया हुआ है, हर बार बताया है, हर lecture में, कहीं भी जाके देख लो, वन शॉट देख ले, टू शॉट देख ले, ऑल शॉट देख ले, सब जगह बताया हुआ है मैंने आपको कि जब भी आप पैरेलल में लोगे, है ना, प्योर पैरेलल में लोगे, तो आंसर हमेशा छोटे वाले से भी छोटा आएगा। तो कभी भी सी और डी ऑप्शन तो हो नहीं सकते। किसी ने सी और डी अगर लिखा तो भर्ती करवा दूंगा, बोर्ड भी नहीं लिखा यहां तो अंडमान निकोबार बोर्ड में भर्ती हो जाएगी तुम्हारी, अंडमान निकोबार बोर्ड में भर्ती। समझ रहे हो नहीं समझ रहे बात को, ठीक है ना। अब सुनो आगे, अब सुनो आगे, है ना। एक तो बात अपने को समझ में आ गई कि सीओडी आंसर नहीं हो सकते, तो पंद्रह आंसर हो सकता है या नाइन पॉइंट टू थ्री आंसर हो सकता है। अब भाई पंद्रह जैसा सेफ तो लग नहीं रहा है, क्यों नहीं लग रहा पता है? देख जरा, देख जरा, one by thirty, one by twenty, one by forty, है ना, ऐसा है ये। अगर मैं टेन कॉमन भी ले लूं इसमें से तो one by three, one by two, one by four, ये ऐसी वैल्यूज हैं जिसको थोड़ा बहुत भी मैथ जानने वाला यदि व्यक्ति होगा ठीक है, थोड़ा बहुत भी यदि मैथ जानने वाला व्यक्ति होगा तो वो बता सकता है कि इसका सीधा आंसर पंद्रह नहीं आने वाला। थोड़ा भी अगर मैथ जानता हो तो देखो तीन चार, ये क्या है, चार दूनी आठ, आठ तीन चौबीस, चौबीस आ गया, ये आठ आ गया, है ना, ये आ गया बारह और ये आ गया छह, तो बारह और आठ बीस और छह छब्बीस, छब्बीस बटा चौबीस। अब तो समझ में आ रहा है, अब तो समझ में आ रहा है, दो सौ चालीस बटा छब्बीस। बताओ बताओ, ये आंसर तो पंद्रह तो नहीं दे सकता है, बात पक्की है, है ना। तो थोड़ा बहुत भी अगर आपको मैथ का ज्ञान है और थोड़ी सी बेसिक नॉलेज है ये वाली कि आंसर पैरेलल में हमेशा छोटे वाले से भी छोटा आता है और सीरीज में आंसर हमेशा बड़े वाले से भी बड़ा आता है। अबे क्या लड़ाई शुरू कर दी तुम लोगों ने भाई, तुम्हारे तो वोट भी नहीं बने हुए <laughs> जो इतना तंग हो रहे हो, ये आएगा और वो आएगा। <laughs> चलो झारखंड, अरे झारखंड के बच्चे, हमारे प्यारे प्यारे झारखंडी, हमारे प्यारे प्यारे झारखंड के बच्चे, है ना, अभी कमेंट कर रहे थे यहाँ पर झारखंड बोर्ड, झारखंड बोर्ड। कर बेटा, शाबाश, आंसर दे, आंसर दे बेटा, आंसर दे। कोई ए दे रहा है, कोई सी दे रहा है, कोई ए दे रहा है, कोई सी दे रहा है। मिंटी करवाओ, तुमने वोट डाल तो दिया मिंटी के लिए, अब हो जाएगा, आप चिंता मत करो। मिंटी के लिए तुमने वोट डाल दिया है और अपन जीत गए हैं, मैं और बायो वाली मैम। बायो वाली मैम में से अब जो मैम फ्री होंगी वो आ जाएंगी, ठीक है, होपफुली समृद्धि मैम रहेंगी, ठीक है, क्योंकि भाग्यश्री मैम अभी अवेलेबल नहीं है, समृद्धि मैम और मैं रहेंगे, ठीक है, वो बहुत जल्दी आने वाले हैं और हफ्ता लगा लो, है ना। और उसके जो नीचे वाले ऑप्शन है ना वो क्रोनोलॉजिकली आएंगे <laughs> उसके बाद उन्होंने उसके बाद उन्होंने आना ही है, इसलिए हमने तीन ऑप्शन आपको दे दिए कि भाई तीन में से पहले कौन सा चाहिए बताओ। आएंगे तो तीनों ही, आएंगे तो तीनों ही, लेकिन एक के बाद एक के बाद एक आएंगे, ठीक है ना। तो आने दो, आने दो, ए बी सी डी सारे आंसर दे रहे हो तुम, चलो तुम्हें मैं आंसर देता हूं, ठीक है भाई। ऐसा है कि फ्यूज वायर की, सुनियो ध्यान से बेटा, फ्यूज वायर की रेजिस्टेंस होनी चाहिए हाई और मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए लो। रेजिस्टेंस होनी चाहिए हाई, मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए लो, ठीक है। तो आंसर इसका डी है। अब आप पूछोगे क्यों सर, क्यों सर बताइए सर, ऐसे कैसे सर? तो सुन सुन छोटे सुन, रेजिस्टेंस अगर हाई होगी तो हम ये चाहेंगे कि कम करंट के अंदर भी, सुनियो ध्यान से, कम करंट के अंदर भी ज्यादा हीट प्रोड्यूस हो जाए। क्यों? क्योंकि हीट जो होती है वो होती है आई स्क्वायर आर टी। सही बात है सर, बहुत बढ़िया, है ना। आर की वैल्यू अगर पहले से ही ज्यादा रहेगी तो कम करंट के अंदर भी ज्यादा हीट प्रोड्यूस कर ले जाएंगे हम, हाँ कि ना, हाँ कि ना, है ना। कम कम करंट के अंदर भी ज्यादा हीट प्रोड्यूस हम कर ले जाएंगे, और ज्यादा हीट प्रोड्यूस कर ले जाएंगे तो मेल्टिंग पॉइंट रीच हो जाएगा और फ्यूज टूट जाएगा।
बेसिकली हमने फ्यूज का क्या करना है, हमने फ्यूज से यही चाहना भाई कि तू टाइम आने पे टूट जाइयो, टाइम आने पे तू पिघल जाइयो। जब करंट परेशान करने आए, जब करंट हमारे अप्लायंस को तंग करने आए, तो भाई प्लीज गोली खाइयो सीने पे और पिघल जाइयो, है ना। तो यही करता है फ्यूज, इसीलिए रेजिस्टेंस रखते हैं इसकी हाई, लेकिन मेल्टिंग पॉइंट रखते हैं इसका लो। लो क्यों रखते हो भी समझ गए, जल्दी से मेल्टिंग पॉइंट रीच हो जाए, जल्दी से पिघल जाए, है ना, ताकि कोई होने वाला नुकसान, है ना, समझ गए, जान एवं माल का होने वाला कोई नुकसान होने से बच जाए। तो इसीलिए इसका आंसर डी है। तो झारखंड बोर्ड ओपी है भाई, ओपी है। एक और झारखंड, अरे जिया हो झारखंड के लाला, जिया तू हजार साला। बताओ भाई बताओ, क्या ए बी सी, क्या आंसर है? अबे ए बी सी डी सब कुछ अब टिक कर दोगे क्या भाई? आई? देखो <clears throat> झारखंड बोर्ड 2015, देख बेटा कैसे करेंगे। वैसे तो उड़ान रिलोडेड वाले बच्चे तो इनके लिए तो हलवा है, उनके लिए तो कुछ नहीं है, वो तो ऐसे करेंगे <laughs> हो गया सॉल्व, ऐसे ही बस, है ना, आंख बंद करके फूक मारी, टिक अपने आप, पेन भी नहीं चलाएंगे उड़ान वाले बच्चे, है ना भाई। लेकिन कोई बात नहीं, जहां पर नहीं पढ़ाया वो वाले बच्चे देख सकते हैं इसको। देखो बच्चों, जितना पोटेंशियल इस पॉइंट का होगा, है ना, जो कि यहां पर एम लिखा हुआ है ना, एम लिखा हुआ है, वो यहां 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 भी उतना ही होगा, यानी ये भी क्या रहेगा, एम रहेगा। ये एक एनटीएससी लेवल का क्वेश्चन माना जा सकता है, ठीक है ना, एनटीएससी लेवल का क्वेश्चन ये माना जा सकता है, ठीक है। तो ये भी क्या रहेगा, एम रहेगा, ठीक है। अच्छा ये एन है, अगर ये एन है, है ना, इसका नाम क्या लिखा हुआ है, एन लिखा हुआ है, ये एन है अगर, तो यहां पर भी कोई रेजिस्टेंस नहीं है, कोई रेजिस्टेंस नहीं है, कोई रेजिस्टेंस नहीं है, तो ये भी क्या होगा, ये भी एन ही होगा, ठीक है, ये भी एन ही होगा। तो जो पोटेंशियल डिफरेंस एम एन का, अब सुन ध्यान से मेरी बात को बेटा, ध्यान से सुन, जो एम एन का पोटेंशियल डिफरेंस पूरे पे लगा हुआ दिख रहा है तुझे, जो एम एन का पोटेंशियल डिफरेंस, यानी यहां कोई बैटरी लगी होगी ना बेटा, ऐसा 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 करके कोई बैटरी लगी होगी ना, जो तुझे एम एन पर लगी दिख रही है ना, वो असल में, वो असल में यहां भी लगी है, यहां भी लगी है और यहां भी लगी है। कैसे पता चला, कैसे पता चला, देख खुल गया, बंद हो जाओ, ठीक है ना। कैसे पता चला, ऐसे पता चला, ऐसे पता चला कि ये वाली रेजिस्टेंस को देख जरा, इसके अगल बगल में एमएन है, है ना, इस वाली रेजिस्टेंस के अगल बगल में एमएन है, इस वाली रेजिस्टेंस के भी अगल बगल में एम एन है और इस वाली रेजिस्टेंस के भी आजू बाजू में एम एन है, है ना। अगर दोनों तरफ एम एन ही है, यानी यहां पर भी उतना ही पोटेंशियल डिफरेंस डल रहा है जितना यहां पे है, है ना, क्योंकि यहां भी एम है, यहां एम है, यहां एन है, है ना। तो अगर एम एन यहां है तो यहां भी देख एम एन है, एम और एन, यहां भी देख एम एन है, एम और एन, और यहां भी देख एम एन है, एम और एन। यानी क्या हो रहा है, यानी ये हो रहा है कि ये वाली रेजिस्टेंस, ये वाली रेजिस्टेंस और ये वाली रेजिस्टेंस सेम ही पोटेंशियल डिफरेंस पर कनेक्टेड है एम एन, समझ रहे हो। तो ये एम है, ये एन है, तो ये भी एम है, तो ये भी एन है, तो ये भी एम है, तो ये भी एन है, और ये भी एम है, तो ये भी एन है। ऐसा तभी तो होता जब पैरेलल में हो, ऐसा तभी तो होता जब पैरेलल में हो, हाँ कि ना। तो ये भी पैरेलल है, पैरेलल है, पैरेलल है, M N M N M N, parallel parallel parallel, और जब ये तीनों पैरेलल में होंगे यानी आर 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 पैरेलल में होगा तो आंसर होगा आर बाय थ्री, आंसर होगा आर बाय थ्री। ठीक है, झारखंड बच्चे हो, समझ गए। दिल्ली आओ, दिल्ली चले, आओ दिल्ली चले, झारखंड वाले बच्चों को अब लेके चलते हैं हम दिल्ली। ठीक है, देखो फाइव रेजिस्टेंस है सेम वैल्यू के, X X X X X are joined in electric, ऐसे जोड़ रखे हैं, सबको जोड़ दिया है, है ना। Equivalent resistance between P and Q is three ohm, मतलब बोल रहा है कि पहले से हमको आर पता है, टोटल आर हमको पता है, total R T, total R हमको पता है कितना है, तीन ओम का है। ठीक है, तो एक्स की वैल्यू निकालो कितनी होगी। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत इजी, बहुत इजी, बहुत प्यारा, बहुत मस्त। देखो देखो ये एक्स है, ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, है ना। यानी ये तीनों ही, ये तीनों ही, ये वाला है ना और ये वाला पॉइंट देखो जरा, ये और ये पॉइंट सेम है बेटा, ध्यान से देख जरा, है ना। इस पॉइंट को अगर मैं पी लेट कर लूं, ये पी ही है वैसे, देखो पी है ये, है ना, ये पी पॉइंट है, ये पॉइंट भी पी है, तो ये भी पी है, तो ये भी पी है। जैसे पिछला वाला किया था वैसे ही करना दिल्ली में भी तुमने, है ना। अगर ये वाला पॉइंट क्यू है, है ना, देखो जरा, ये वाला पॉइंट अगर क्यू है, ये भी क्यू है, ये भी क्यू है, है ना, और ये वाले को आर ले लेता हूं मैं, पी क्यू आर हो जाएगा ना, इसको आर ले लेता हूं, ठीक है ना। ये आर है तो ये भी आर है। अब देखो क्या हो रहा है, अब तीन पॉइंट है, तीन पॉइंट है, एक है पी, एक है आर और एक है क्यू, ठीक है ना, तीन पॉइंट है, पी आर और क्यू। तीन रेजिस्टेंस यानी X X X, P R के अक्रॉस कनेक्टेड है। देखो देखो इस वाले को देखो पी आर, इस वाले को देखो पी आर, इस वाले को देखो P R, P R P R P R P R P R P R, तीनों पी आर के अक्रॉस कनेक्टेड है। तो ये वाला, ये वाला भी एक्स, ये वाला भी एक्स, ये वाला भी एक्स। ट्वेल्थ लेवल है थोड़ा सा ये, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अपन झेल जाएंगे यार, अपन झेल जाएंगे, सॉलिड लोग हैं, झेल जाएंगे, है ना। एक्स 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 और आर और क्यू के बीच में भी एक और एक्स है, ये रहा, एक और एक्स है, है ना, और पी और क्यू के बीच में बाद वाला एक्स है, यहाँ जो लगा हुआ है, या एक और लगा हुआ है। तो पहले तो इसको निपटाते हैं, फिर इसको निपटा लेंगे, फिर इस वाले एक्स को निपटा लेंगे, ठीक है ना। तो अब देखो ये पैरेलल में है तीनों बेटा, तो एक्स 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 क्या हो जाएगा, एक्स बाय थ्री, एक्स बटा तीन, है ना, एक्स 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 है, पैरेलल में होगा तो एक्स बटा तीन होगा। तो इसको मैं मिटा रहा हूं यहां से, देखते जाना नजरें स्क्रीन पे, ये हो जाएगा एक्स बटा तीन, ठीक है। और एक्स बटा तीन, अब ये आर पॉइंट का कोई मतलब नहीं है यहाँ पे, है ना, आर पॉइंट का कोई बेनिफिट नहीं है बनाने का। ये एक्स बटा तीन है, ये एक्स है, ये दोनों सीरीज में है तो सीरीज में जोड़ देता हूं, ये हो जाएगा एक्स प्लस एक्स बाय तीन, है ना, और ये हो जाएगा फोर एक्स बाय थ्री, सही बात है कि नहीं, है ना, फोर एक्स बाय थ्री। तो इसको ही मिटा देता हूं, इसको ही मिटा देता हूं, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर एक्स बाय थ्री, ठीक है। अब फोर एक्स बाय थ्री और एक्स ये दोनों पैरेलल में है, और पैरेलल में सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि ऊपर करो मल्टीप्लाई, नीचे करो ऐड, शॉर्टकट शॉर्टकट, ऊपर करो मल्टीप्लाई, नीचे करो ऐड, ऊपर करो मल्टीप्लाई, नीचे करो ऐड, ऊपर करो मल्टीप्लाई, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो ऊपर, यानी फोर एक्स बटा तीन, पेज अगला लूं क्या, चलिए यही कर दो साइड में, ठीक है, फोर एक्स बटा तीन इंटू एक्स अपॉन में फोर एक्स बटा तीन प्लस एक्स, ठीक है। तो ये हो जाएगा four x square by three और ये हो जाएगा three x, four x plus three x हो जाएगा सेवन एक्स, नीचे आ रहा है सेवन एक्स बाय तीन, है ना, और ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर बटा तीन, तीन से तीन कट गया, एक एक्स से एक एक्स कट गया, तो ये आ गया फोर बाय सेवन एक्स, और ये फोर बाय सेवन एक्स किसके बराबर है, तीन ओम के बराबर है, ऐसा बोल रहा है ये। तो फोर बाय सेवन एक्स किसके बराबर है, टोटल are रखा है तीन, तो सात तिया इक्कीस, एक्स हो गया इक्कीस बटा चार, इक्कीस बटा चार, सी ऑप्शन सही है, ठीक है ना। थोड़ा तसल्ली से किया है समझा समझा के, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग गया इसके अंदर, वैसे तो ये इतना भी मुश्किल था नहीं, वैसे तो ये इतना मुश्किल था नहीं, ठीक है, इतना भी मुश्किल ये था नहीं, ठीक है। एक बार फिर से देख लो फटाफट से, ये तीनों पैरेलल में है, इकट्ठे निपटा दिए, एक्स बाय तीन आ गया, एक्स बाय तीन में ये वाला एक्स सीरीज में था, जोड़ करके हो गया फोर एक्स बाय तीन, वो फोर एक्स बाय तीन को इस नीचे वाले एक्स के साथ पैरेलल में ले लिया, कैसे लिया, ऊपर मल्टीप्लाई नीचे ऐड, शॉर्टकट होता है ये, ऊपर मल्टीप्लाई नीचे ऐड, ऊपर मल्टीप्लाई किया नीचे ऐड किया, एट दी एंड आंसर निकल के आया सॉल्व करके फोर बाय सेवन एक्स, इसको बराबर कर दिया तीन ओम के जो कि ऑलरेडी गिवन था, बस एक्स निकल के आ गया। बढ़ते हैं आगे, तमिलनाडु 2019, और बोलो भाई, और बोलो, तमिलनाडु तक ले गए तुमको घुमाते घुमाते, भारत भ्रमण पे चल रहे हैं इस टाइम, है ना, और अभी हम कहाँ हैं, तमिलनाडु में पहुंच गए। आओ जी गिवन देखो जरा, If a current of 5 ampere flows through the heater and the amount of heat produces चौवन हजार जूल in 6 minute, then find the resistance of the electric heater. क्या हो गया, अरे बोल देता यार, कोई नहीं। देखो बेटा, देखो बेटा, करंट, अरे अब देखो बेटा, करंट है पांच एम्पियर, है ना, हीट प्रोड्यूस जो हुई हुई है वो चौवन हजार जूल है, और समय टाइम छह मिनट का है, मिनट में कोई चीज लेते नहीं, इंटू सिक्सटी कर देते हैं ताकि सेकंड्स में आ जाए, ठीक है। और आर आपको फाइंड करना है, तो बताओ यार क्या ही पूछ रखा है, बताओ इस बोर्ड में क्या ही पूछ रखा है, क्यों ही डरते हो इतना बोर्ड से, टर्म वन दे के तो आए हो, हैं? डर लगता है क्या बोर्ड से? तो एच आ गया fifty four thousand is equal to I कितना है फाइव इंटू फाइव है ना, इंटू आर, आर तो पता नहीं लेकिन टी पता है अपने को, सिक्स इंटू सिक्सटी है, है ना। अभी सारे भाई साहब को नीचे ले जाओ और आर बराबर आ जाएगा चौवन हजार, fifty four thousand divide by five into five into six into sixty, ठीक है। तो छह से नौ पे जाएगा ना, नौ हजार है ना, और फिर छह से जाऊं पंद्रह छह का नब्बे, फिर पांच से जाएगा तीन सौ साठ, कोई जीरो कम पड़ गया यार, अच्छा नौ सौ था ये, ओ हो हो ठीक है ठीक है ठीक है, नौ सौ था ये, है ना, तो ठीक है अपना अपना आंसर आ जाएगा। फिर से करता हूँ, चौवन हजार ऊपर है, वैसे तुम्हारा भी देख सकता हूं मैं, लेकिन मैं चीटिंग नहीं करता, मतलब अब नहीं करता, ठीक है। जीरो से जीरो कट गया, छह से कटेगा नौ हजार पे, नौ हजार पे है ना, नौ हजार पे नहीं नौ सौ पे, नौ सौ पे, और फिर कटेगा ये डेढ़ सौ पे, है ना, फिर ये आएगा पाँच तीन पंद्रह, फिर ये आएगा छः, छः आंसर है इसका ए। <laughs> देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो तबाही, तमिलनाडु की तबाही देख रहे हो। तमिलनाडु के बोर्ड का आज हमने दिखा दिया तुमको कि क्या लेवल है, देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो। बिहार बोर्ड मोस्ट अवेटेड, <laughs> जी हाँ हो बिहार के लाला, <laughs> बिहार बोर्ड करो भाई, करो भाई, करो बिहार बोर्ड करो। कितने बच्चे हैं क्वेश्चन, कितने बच्चे हैं? थोड़े हो रहे हैं, थोड़े हो रहे हैं, थोड़े से ज्यादा हो रहे हैं, थोड़े से और ज्यादा हो रहे हैं, हो जाएगा यार, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अपन भी हैं ही हैं, तुम भी हैं ही हो, क्या ही करना है, क्या ही करना है तुम। करो भाई बिहार बोर्ड, बिहार बोर्ड भाई सवा हो रहे हैं आठ, संयम सर भाई नौ बजे बुला रहे हैं, एकदम एकदम नौ बजे पहुंचना पड़ेगा, तो मैं कर रहा हूं इसको, ठीक है। देखो जरा कैसे होगा, देखो जरा, देखो ये ए है, ठीक है, तो ये भी ए है, ध्यान से देखियो, यहाँ देख, यहाँ देख ध्यान से, ये भी ए है, तो ये भी ए है, तो ये भी ए है, है ना, और ये भी ए है, ठीक, क्योंकि इधर तक भी कुछ नहीं और ज्वाइन हुआ तो ये भी ए है, ठीक है। पर्पल से दिखा दिया सारा मैंने आप। दूसरा रंग लेता हूं ग्रीन, ये पर, नहीं पर्पल तो नहीं था, क्या कलर था पता नहीं, जो भी, ये बी है, ये बी है, है ना, तो ये भी बी होगा, तो ये भी बी होगा, तो ये भी बी होगा, है ना, और ये भी बी होगा, फिर ये भी बी होगा, है ना। तो आप देख रहे हो, देख रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो ना, देख रहे हो ना, देखो क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। दो पॉइंट है अपने पास, एक ए है और एक बी है, ऐसे करके बनाते हैं इसको, एक ए है एक बी है, ठीक है। ए और बी के बीच में एक मिला, ए और बी के बीच में दो मिले, देखो एक मिला, दो मिले, तीन मिले, चार मिले, चार मिल गए अपने को, और चारों पैरेलल में है, देख सकते हो, देख सकते हो कि नहीं देख सकते? एक बार फिर देखो, आंखें गड़ा लो इसके अंदर, देखो A B A B A B और ए बी, है ना, A B A A B A B और ए बी, चार चार ए बी है, है ना। तो यानी, यानी इक्वल रेजिस्टेंस आ रहा है ना सबकी, ये चार तो ए बी है, आर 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 आर, और दिखा भाई, अच्छा एक और ए बी है, पांचवा भी मुझे दिखाई नहीं, ये भी ए बी है, A B A B A B A B, सारे ए बी है ना, तो पांच पांच ए बी है भाई, एक और ए बी आ गया आर, तो R R R R R, three R नहीं है, पांच आर हैं, वो भी पैरेलल में है, तो आर बाई फाइव इसका आंसर होगा, है ना। पैरेलल में तो सीधा आंसर निकल के आता है, पैरेलल में सीरीज में होता तो फाइव आर, पैरेलल में होगा तो आर बाई फाइव। कर सकते हो ना भाई, कर सकते हो ना, दे भी दिया गया, दे भी दिया गया आंसर, ठीक है, है ना, सी आंसर है। पांच पांच आर हैं और पांचों पैरेलल में। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन कहां का आया भाई? दिल्ली का आया, दिल्ली का आया। इफ द थर्मोमीटर <laughs> ये कहां से आ गया भाई? <laughs> थर्मोमीटर एम मीटर होगा भाई, एम मीटर होगा। देख रहे हो तुम, देख रहे हो दिल्ली वाले कैसी गलतियां कर रहे हैं। एम कितने एम हो गए? चलो ठीक है यार, समझ गए ना, एम मीटर भाई, ठीक है। Ammeter in the given circuit reads दो एम्पियर, तो दो एम्पियर चल रहा है करंट, ठीक है ना भाई, दो एम्पियर चल रहा है करंट, सही है, समझ गए हम, दो एम्पियर चल रहा है current. What is the value of resistance R? ये आर की आपको वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो बहुत इजी क्वेश्चन है, देखो कुछ नहीं करना। तीन और छह का मैंने आपको अभी भी बताया दो आता है ना, अभी पीछे, अभी पीछे बात करी थी अपन, है ना। तीन, तीन और छह का आंसर करेंगे तो दो आएगा, दो ओम आएगा, है ना। तो इन दोनों का तो आया दो ओम, देखियो बेटा ध्यान से, दो ओम आया। एक आर और है जिसको अपन का पता नहीं अभी, अभी हमने इसको निकालना है इस आर को, है ना। और इसमें करंट कितना जा रहा है, करंट जा रहा है दो एम्पियर का, है ना, और वोल्टेज कितनी है, वोल्टेज है छह वोल्ट, यही बचा बस, और तो कुछ नहीं। तो लगा दो V is equal to I R, V is equal to I R, V कितना है छह, करंट कितना है दो, और आर कैसे लिखेंगे, आर प्लस दो, आर प्लस टू, ये कटा तो तीन आ गया, three is equal to R plus two, two यहां जाएगा तो आर आ जाएगा वन ओम, एक ओम आंसर है ए, ए ऑप्शन, ठीक है। देखो बोर्ड में आया हुआ भाई दो हज़ार उन्नीस में वो भी, है ना, दो हज़ार उन्नीस में वो भी, ठीक है। तो कुछ नहीं था, वेरी वेरी इजी। क्या रिपीट करना है, इसको रिपीट करना है, पीछे वाले को रिपीट करना है। इसमें क्या है, इसमें क्या है, ये तो वैसे ही बाहर हो गई ना सर्किट से, ये वाली तो अबे देखना यार, ये भी ए है ये भी है, तो पोटेंशियल डिफरेंस ही नहीं है ना। जब किसी रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस ही ना हो तो करंट थोड़ी चलेगा, तो यहां तो करंट ही नहीं है, करंट ही जीरो है, करंट जीरो है तो फिर इस रेजिस्टेंस का क्या काम, तो रेजिस्टेंस को मानेंगे डिस्कनेक्टेड, ये रेजिस्टेंस तो डिस्कनेक्टेड है। अब ये रेजिस्टेंस अगर डिस्कनेक्टेड है तो फिर एक ए बी, दो ए बी, तीन ए बी, चार ए बी, पांच ए बी, पांचों ए बी के अक्रॉस है तो आर बाई फाइव आंसर होगा। इसमें क्या है, इसमें क्या है? एक बच्चा पूछ रहा है आर प्लस टू क्यों लिखा है, सीरीज में और क्या लिखूं, ये दोनों सीरीज में और क्या लिखूं मैं, इस आर को मुझे निकालना है। इक्वेशन इन वन वेरिएबल है भाई, वन वेरिएबल आठवीं में पढ़ी थी वन वेरिएबल। क्या कर रहा है तू जिंदगी के साथ अपनी, ऐड करेंगे ना दोनों को, सीरीज है। कह रहा आर प्लस टू क्यों लिखा, हटों पे। देखो भाई तमिलनाडु फिर से twenty twenty, twenty twenty one, twenty twenty one में तो हुआ ही नहीं बोर्ड, अच्छा तमिलनाडु में हुआ होगा, ठीक है। <laughs> If the EMF of a cell, EMF मतलब वोल्टेज होता है, घबराना नहीं, ईएमएफ देख के घबराना नहीं। <laughs> ईएमएफ देख के कुछ और समझा क्या, वोल्टेज ईएम है। <laughs> तो ईएमएफ देख के घबराना नहीं है भाई, वोल्टेज ही है, डेढ़ वोल्ट, ठीक है, डेढ़ वोल्ट। एनर्जी प्रोवाइडेड यानी वर्क डन ही निकालना आपको और कुछ नहीं है ना, घबराना नहीं है, अपन सब जानते हैं, है ना। कितना कितना चार्ज है तो आधे कूलम का चार्ज है ना, drive point five coulomb of charge, तो चार्ज कितना है आधे कूलम का, हाफ कूलम, पॉइंट फाइव हाफ ही तो होता है, ठीक है। तो आपने क्या करना पड़ेगा, फॉर्मूला लगाना पड़ेगा यहाँ पर डब्ल्यू का, है ना। डब्ल्यू होता है क्यू वी, क्यों क्यों क्योंकि वी होता है डब्ल्यू बाय क्यू, तो क्यू जाएगा वी के साथ तो हो जाएगा V Q is equal to W. Voltage कितना है डेढ़, है ना, डेढ़ को भी आधा कर दिया तो पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा।
पॉइंट सेवन फाइव जूल, ठीक है। बी, बढ़ो आगे, बढ़ो आगे, है ना। बी, यूपी में काबा, तुम बताओ काबा, हम तो यूपी के हैं नहीं, तो भाई यूपी के है को नहीं। एआई क्या होता है? अच्छा, Air India, all India. Draw schematic diagram, ये एक एनसीईआरटी क्वेश्चन है भाई, बहुत ठंडा क्वेश्चन है, एकदम ही ठंडा क्वेश्चन है। Draw schematic diagram of an electric circuit consisting of battery of two cells each of dead dead volt. तो डेड डेड वोल्ट की दो बैटरी हैं, ये लगा दी और ये लगा दी, 1.5 वोल्ट 1.5 वोल्ट की दो दो बैटरियां लगा दी अपन, ठीक है ना। फिर उसके बाद क्या करा है, 5 ओम 10 ओम 15 ओम सब सीरीज में है और एक प्लग की भी है, ये रही प्लग की, ऑन कर देते हैं मस्त इसको, और तीन रेजिस्टेंस आपको दिखानी है, है ना, एक डेढ़ पांच ओम और 10 ओम और 15 ओम, और इसके अलावा कुछ नहीं कह रहा करने के लिए, बस इतना ही करना था, ठीक है ना। तो आप कर सकते हो, लेबल प्लीज कर देना, ठीक है, डायग्राम बनता है तो लेबल होता है। Draw the symbols of commonly used components in, मैं खुद ड्रॉ करके दिखा रहा हूं। एक इलेक्ट्रिक सेल कैसे ड्रॉ होता है, बहुत सुंदर तरीके से ड्रॉ करूंगा, ऐसे ड्रॉ होता है। प्लस और माइनस अवश्य दिखाना, यहां मैंने नहीं दिखाया, मेरे नंबर कटने चाहिए, ठीक है ना। <coughs> ओपन प्लग की, ये रही, ये ओपन प्लग की है। वायर्स क्रॉसिंग विदाउट कनेक्शन, यानी एक दूसरे के ऊपर जंप करके निकल जाए वायर, ऐसा होता है ना भाई, एक दूसरे के ऊपर जंप करके निकल जाए, तो एक ऐसी बना दी और एक ऐसी टपा दी ऊपर से, टाप के निकल जाए, है ना, तापसी पन्नू, है ना। वेरिएबल रेजिस्टर क्या होता है? वेरिएबल रेजिस्टर होता है, ये एक रेजिस्टर है और ऐसे करके एरो वेक्टर लगा दिया, वेक्टर। बैटरी, बैटरी में ज्यादा सारे सेल लगाने पड़ेंगे आपको, है ना। फिर प्लस माइनस ना लगाया तो फिर मेरे नंबर कटेंगे। इलेक्ट्रिक बल्ब के अंदर आपने ऐसे बनाना है मस्त एकदम, और ये गोला बना देना है, ठीक है ना, है ना, मस्त, कोई दिक्कत नहीं, हो गया। छह है ये, ठीक है, छह है ये, छह। बोर्ड टर्म वन, कौन सा बोर्ड है ये तो बता, चलो कोई बात नहीं। A current of 10 ampere flows through a conductor for 2 minutes, 2 minute के लिए करंट चल रहा है यार, 2 मिनट के लिए सुन लो बस यार बात को, है ना, क्योंकि दो, दो, दो मिनट के लिए करंट चल रहा है 10 एम्पियर का, है ना। 2 मिनट, 2 मिनट का मतलब होता है 60 से गुणा करने पर 120 सेकंड्स, ठीक है ना, 120 सेकंड्स। कह रहा है calculate the amount of charge passed through any area of the cross section of the conductor. बोले तो क्यों निकालना है आपको, एकदम ही, एकदम ही नकली क्वेश्चन। कैसे? क्योंकि ये पहला पहला सवाल है, पहला पहला फॉर्मूला है ये, है ना। अरे ब्रेक प्लीज, <laughs> किस चीज का ब्रेक, किस चीज का ब्रेक? अब तो हम घर जाएंगे सीधा। I is equal to Q divide by T, Sanyam sir ने बुलाया है। Q होता है I T, है ना, संयम सर का लाइव करना है हमको इंस्टाग्राम, है ना। I है, करंट है 10 एम्पियर और टाइम है 120, तो ये हो जाएगा 1200 कूलाम, कूलाम, ठीक है ना। ये है आपका अमाउंट ऑफ चार्ज फ्लोइंग, ठीक है ना। 10 एम्पियर का करंट होता है, बहुत होता है, चार्ज भी बहुत बड़ा आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। 2 मिनट का टाइम है तो खूब चार्ज निकलेगा, 1200 कूलम एकदम सही आंसर है, ठीक है। सेकंड पार्ट देखो, सेकंड पार्ट देखो, सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है, if the charge of electron पता हमको इतना होता है, calculate the total number of electrons flowing. Quantization वाली टेक्निक से इस काम को करना है आपने। Q is equal to N E लगाना है, Q is equal to N E, Q is equal to N E ये लगाना है। Q कितना है, टोटल चार्ज रखा है बारह सौ, बारह सौ, N आपको पता नहीं, और E है 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन। ये भाई साहब नीचे जाएगा डिवाइड में, ये जाएगा नीचे डिवाइड में और N आ जाएगा, है ना, क्या बारह सौ डिवाइड बाय 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, ऊपर करोगे तो सवा छह हो जाता है, ये सिक्स पॉइंट टू फाइव हो जाता है। सिक्स पॉइंट टू फाइव इंटू टेन की पावर एटीन आता है और बारह सौ से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो इसको तुम एक रात दो रात लगाओगे तो ये सॉल्व हो जाएगा मस्त, ठीक है। तो कर लेना और आंसर आपको मिल जाएगा एन का, ठीक है ना। बच्चे कमेंट में आंसर लिखेंगे सब, शाबाश, वेरी गुड। जैसी वीडियो खत्म होगी कमेंट के अंदर मुझे इसका आंसर चाहिए, वेरी गुड बेटा, ठीक है। एक दो रात लगाओ और इसका आंसर निकालना, ठीक है। Okay, state Ohm's law. Ohm's law की स्टेटमेंट क्या है बोल देता हूं, चलो लिख देता हूं। देखो वैसे तो ये बच्चे बच्चे को याद होती है ओम्स लॉ की स्टेटमेंट, लेकिन है बहुत इंपॉर्टेंट भाई, अगर नहीं याद है तो याद करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। Ohm's law states that, states that current flowing in a conductor is directly proportional to applied potential difference PD, PD, चलो लिख देता हूं, potential difference across, across the ends of the conductor, ठीक है, at a particular temperature। ये बहुत जरूरी है लिखना, एक टेम्परेचर पर ही, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे ही ओम्स लॉ एक्ट करता है, काम करता है। अगर टेम्परेचर बदल दिया तो ओम्स लॉ की कंडीशन समझ लो आपने क्या कर दी, चेंज कर दी, ठीक है। तो ये कोई यूनिवर्सल लॉ नहीं है ग्रेविटेशन की तरह कि सारे वासिस पे लगेगा, मोटा भी लगाएगा, पतला भी लगाएगा, जुपिटर भी लगाएगा, सैटर्न भी लगाएगा, तारे भी लगाएंगे, समोसे भी लगाएंगे, <laughs> ठीक है, सब लगाएंगे। लेकिन, लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर क्या हो रहा है ओम्स लॉ के अंदर, ओम्स लॉ के अंदर कंडीशनल लॉ है, कंडक्टर ही ओमिक होने चाहिए, मतलब ओम्स लॉ को फॉलो करने वाले कंडक्टर होने चाहिए, उनसे डेविएट ना करें। सेमीकंडक्टर के लिए नहीं लगता ओम्स लॉ, इंसुलेटर के लिए नहीं लगता ओम्स लॉ, यानी यूनिवर्सल लॉ नहीं है। दूसरी बात, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर लगता है, हर टेम्परेचर के लिए भी काम नहीं करता, तो ऐसा ही सिस्टम है भाई ओम्स लॉ, ठीक है। आगे कह रहा है draw a label circuit diagram to verify this law in the laboratory. देखो वेरिफिकेशन ऑलरेडी मैंने बताई हुई है आपको, कुछ नहीं है उसके अंदर। आपने क्या करना है, इस तरीके से बैटरी जोड़नी है थोड़े थोड़े गैप पे, ठीक है, थोड़े थोड़े गैप पे, ओके। और फिर क्या करना है कि पहले पहले आपने इधर से जोड़ना है कनेक्शन, यानी पहले एक वोल्ट को जोड़ के दिखाना है कि भाई एक एम्पीयर का करंट चल रहा है। मान लेते हैं एक वोल्ट को जोड़ा क्योंकि एक ओम थी, ये एक ओम थी रेजिस्टेंस, तो एक वोल्ट का जोड़ा तो एक एम्पीयर का करंट निकला। उसके बाद यहां जोड़ के दिखाओगे तो एक वोल्ट एक वोल्ट मिलकर के दो वोल्ट हो जाएगा, तो दो एम्पीयर का करंट निकलना पड़ेगा। फिर उसके बाद यहां से इसको यहां जोड़ोगे तो एक वोल्ट एक वोल्ट एक वोल्ट यानी टोटल मिलकर के हो जाएगा तीन वोल्ट, तो तीन एम्पीयर का करंट चलेगा। उसके बाद आप इसको यहां जोड़ दोगे तो एक वोल्ट और जुड़ गया, यानी एक वोल्ट एक वोल्ट एक वोल्ट एक वोल्ट तो चार वोल्ट हो गया, और चार वोल्ट के हिसाब से चार एम्पीयर का मतलब आपने इसको एक्सपेरिमेंटली शो करना है किस तरीके से, ऐसे दिखा दिखा करके कि जिस तरीके से आप वोल्टेज को बढ़ाते जाओगे, इंक्रीज करते जाओगे, एक किया तो एक एम्पियर, दो जोड़ दी तो दो एम्पियर, तीन जोड़ दी तीन एम्पियर, चार जोड़ दी चार एम्पियर। क्यों? क्योंकि Ohm's law V proportional I है, यानी जितना इतना वोल्टेज को बढ़ाओगे उसी प्रोपोर्शन में करंट भी क्या करेगा, बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो ये एक्सपेरिमेंटली इस तरीके से आप इसको दिखा सकते हो डायग्राम बना के मस्त। आगे कह रहा है if you draw a graph between the potential difference and current flowing through the metallic conductor what kind of curve will you get. तो इसका सीधा आंसर है कि भाई अपने को स्ट्रेट कर्व मिलता है, ठीक है ना। वी और आई का जो कैरेक्टरिस्टिक कर्व होता है वो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन होता है ऐसा। क्यों? क्योंकि V प्रोपोर्शनल I है, ऐसा एनसीईआरटी ने साफ साफ लिखा हुआ है, यानी दोनों में डायरेक्ट प्रोपोर्शनैलिटी है। जिस फैक्टर से V बढ़ाओगे उसी फैक्टर से I बढ़ेगा। V को डबल तो I को भी डबल, V को आधा तो I को भी आधा, V को ट्रिपल तो I को भी ट्रिपल, V को दस गुना तो I को भी दस गुना, सेम प्रोपोर्शनैलिटी से बढ़ता है ये, तो इसलिए लीनियर ग्राफ बनता है। इतना तो आप जानते हो, लीनियर इक्वेशन आप लोगों ने पढ़ी है कि क्या लीनियर इक्वालिटी होती है, ठीक है। तो लीनियर इक्वालिटी है, लीनियर डिपेंडेंसी है V और I के बीच में, तो इसलिए ग्राफ जो है सीधा चढ़ता है। आगे कह रहा है explain how would you use this graph to determine the resistance of the conductor. तो हम क्या करेंगे, हम स्लोप निकालेंगे इस ग्राफ का, हम इस ग्राफ का स्लोप निकालेंगे। स्लोप क्या होता है, जो चीज y पे रखी है उसको x पे रखी चीज से डिवाइड कर दो, यानी ऊपर रखो चेंज इन वोल्टेज, नीचे रखो चेंज इन करंट, आपको रेजिस्टेंस मिल जाएगी। ऑलरेडी Lectures के अंदर काफी बात करी हुई है मैंने स्लोप के बारे में, है ना। जिन बच्चों को स्लोप नहीं समझ में आता उनको नाइन्थ वाला स्लोप जाकर के पहले देखना चाहिए, फ्री में है अवेलेबल ऑलरेडी स्प्रिंट के अंदर, वहां पर जाकर के आप स्लोप को समझ सकते हो कि स्लोप क्या होता है। स्लोप के बाद आपको ये वाला स्लोप भी समझ में आ जाएगा कि y को क्यों डिवाइड किया गया x से, y पर रखी चीज को x पर रखी चीज से क्यों डिवाइड किया गया। छोटा सा कॉन्सेप्ट है, पंद्रह बीस मिनट का, उसको समझ लोगे तो आगे की जिंदगी जो है तुम्हारी मैथ्स और फिजिक्स की आसान हो जाएगी, ठीक है। हाँ जी, एक और क्वेश्चन, ये ये cbse का ही क्वेश्चन है, सामने देखा हुआ मेरे क्वेश्चन ये वाला, मतलब नजर है मेरी इस क्वेश्चन के ऊपर ऑलरेडी, नहीं लिखा तो भी cbse का क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो इसे सॉल्व करने का तरीका देखो बेटा क्या है, पूछ क्या रहा है? करंट पूछ रहा होगा ना, हाँ करंट पूछ रहा है, आई पूछ रहा है कितना होगा, है ना। तो आप आराम से देखो इस सर्किट को, चाहे जैसा मर्जी टेढ़ा मेढ़ा लग रहा हो ये, है ना, ये कोई जानवर लग रहा हो, लेकिन फर्क कुछ नहीं पड़ता। देखो जरा, ये वाला रजिस्टर, ये वाला रजिस्टर और ये वाला रजिस्टर तीनों सीरीज में है, है ना। टेन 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 ये तीनों सीरीज में है, और सीरीज का टेन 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 मिलकर के हो जाएगा तीस, है ना, थर्टी ओम हो जाएगा। यानी क्या हो रहा है, क्या हो रहा है कि ये दस ओम ऐसे का ऐसे, ये वाला तो इसको तो छेड़ा नहीं अपन ने, ये तो दस ओम ऐसे का ऐसा ही है, लेकिन ऊपर वाले को हमने दस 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 जोड़ करके तीस कर लिया, तीस ओम कर लिया, है ना। और अब ये किससे कनेक्टेड है? बटेरिया से। ये रही बटरिया हमारी कितनी है? तीन वोल्ट की, है ना, और करंट आपने फाइंड करना है। तो अब क्या हो गया, अब तीस और दस रह गए हैं जो कि पैरेलल में है, तो इजीली अपन सॉल्व इसको कर सकते हैं। कैसे? ऊपर करेंगे मल्टीप्लाई और नीचे करेंगे ऐड, है ना, ऊपर करेंगे मल्टीप्लाई, नीचे करेंगे ऐड। तो ये ऊपर हो जाएगा तीन सौ और नीचे हो जाएगा चालीस, कटेगा तो तीस बटा चार ओम, ये रेजिस्टेंस आ गई। उसके बाद हम क्या लगाएंगे? V is equal to I R, I is equal to V by R. V कितना है? तीन है, और आर कितना है? तीस बटा चार है, चार ऊपर चढ़ जाएगा और तीस से दस कट जाएगा तो चार बटा दस यानी जीरो पॉइंट फोर एम्पियर। कोई तो बच्चा आंसर दे ही देगा इसका, जीरो पॉइंट फोर एम्पियर। शाबाश शाबाश, बहुत सारे बच्चों ने आंसर दिया हुआ है। What is meant by electrical resistivity of a material, derive its SI unit. देखो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी है ना का दूसरा नाम स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी होता है बेटा, ठीक है, आपको ध्यान में रखना है। कभी-कभी बोर्ड में ऐसा पूछ सकता है कि व्हाट इज स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, तो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बोले, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी बोले, दोनों ही रो होते हैं, रो रो रो, है ना, आर एच ओ, इस सिंबल का नाम है रो, जो कि मटेरियल डिपेंडेंट प्रॉपर्टी होती है, तो इसकी डिफाइन भी ऐसी करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। देखो बेटा, resistivity of a material is the property of that material, ठीक है ना, property of that material to to oppose oppose the flow of flow of current through it. थोड़ी थोड़ी रेजिस्टेंस जैसी सिमिलर लगती है डेफिनेशन, लेकिन यहां पर ये जो आप वर्ड ऐड कर रहे हो ना, प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी उस मटेरियल की, बस इतना काफी है लिखना, इतना बताना काफी है कि रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी में क्या अंतर होता है, ठीक है ना। रेजिस्टेंस रेजिस्टिविटी में क्या अंतर होता है वो खाली ये प्रॉपर्टी ऑफ दैट मटेरियल शब्द ही अपने आप में सफिशिएंट है सब कुछ कहने के लिए, ठीक है ना। तो इसलिए फ्लो ऑफ करंट में जो अपोजिशन दिखाता है, क्यों? क्योंकि उसकी प्रॉपर्टी ऐसी है, क्योंकि वो दिखाएगा ही, क्योंकि उसका नेचर ही ऐसा है। अब लकड़ी में से तुम जितना मर्जी कोशिश कर लो करंट पास नहीं कर पाओगे, प्लास्टिक में से जितना मर्जी कोशिश कर लो करंट पास नहीं कर पाओगे, क्यों? नेचर ही ऐसा है भाई, नहीं बदलने को राजी, वो नहीं चलने देगा करंट को, इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, है ना। तो ये कारण हो गया।
Derive its SI unit, उसकी एसआई यूनिट को डिराइव करना है, तो डिराइव करने के लिए भाई थोड़ा सा देखो जरा, R is equal to rho L by A होता है ना, है ना, तो R का एसआई होता है ओम, एसआई यूनिट होता है ओम, रो का आपको पता नहीं, एल का आपको पता है मीटर होता है, और एरिया का आपको पता है मीटर स्क्वायर होता है। तो एक मीटर से एक मीटर तो कट गया, ये मीटर जाएगा मल्टीप्लाई होने के लिए, तो इसलिए बन जाएगा ओम मीटर। ठीक है, तो रेजिस्टिविटी की जो यूनिट होती है वो क्या होती है, ओम मीटर। पूरा रिवाइज भी हो रहा है देखो साथ साथ चैप्टर। ये फायदा होता है ऐसे सेशन को अटेंड करने का कि आप पीवाईक्यू देख करके अपने कॉन्फिडेंस को एक नई ऊंचाई तक लेकर के जाओगे कि भाई क्या हलवा है ये, क्या है ये, क्या क्वेश्चन है क्या ये, इसे बोलते हैं क्या बोर्ड, है ना। लेकिन बस आपको जो ध्यान रखना है वो ये रखना है कि पंख ज्यादा बड़े भी ना निकल आए, क्योंकि आपको लिखने की आदत नहीं है, है ना। आप लोगों को आदत क्या है, आप लोगों को आदत है एमसीक्यू की प्रैक्टिस करने की, है ना, लिखने की आदत कम है। तो इसीलिए बहुत बहुत जरूरी है कि आप नोट्स बनाओ। तान्या मैम का शॉर्ट गया था इसी चैनल के ऊपर, आप जाकर के देख सकते हो, वहां पर उन्होंने बताया है कि किस तरह से इफेक्टिवली नोट्स बनाए जाते हैं। उस, उस शॉर्ट्स को देखो, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। शॉर्ट्स कैसे, शॉर्ट्स कैसे बनते हैं वो नहीं, नोट्स कैसे बनते हैं आपको पता चलेगा। ठीक है, देखो जाकर के शॉर्ट वीडियो जो आई है उनकी, है ना। तो ये डिराइव हो गया ohm metre. Derive its SI unit, SI unit क्या है, ohm metre. Describe experiment to study the factor on which the resistance of the conducting wire depend. तो रेजिस्टेंस कैसे डिपेंड करती है वो आप ऑलरेडी जानते हो, है ना, ऑलरेडी जानते हो। R is equal to rho L by A. एक घटिया सा एक्सपेरिमेंट है, एकदम एकदम ही रद्दी सा एक्सपेरिमेंट दे, दे रखा है, किसमें, एनसीईआरटी के अंदर, जिसमें पहले लकड़ी जोड़ रखी है, फिर लकड़ी हटा करके सेकंड पर कॉपर वायर जोड़ रखी है, फिर वो हटा करके कुछ और जोड़ रखा है, फिर हवा जोड़ रखी है, ऐसे करके चार करके करके दिखा रखा है। और एक्सपेरिमेंटली दिखा रखा है कि रेजिस्टेंस जो है वो लंबाई पे डिपेंड करती है। क्यों? क्योंकि उसी वायर को ना चार बार ऐसे ऐसे मोड़ लिया, आप देखना उसको समझ में आ जाएगा, इतना मुश्किल भी नहीं है वो एक्टिविटी जो है, ठीक है ना, वो एक्टिविटी इतनी मुश्किल भी नहीं है। हाँ जी, हरियाणा, जब से हरियाणा बोर्ड हरियाणा बोर्ड कर रहे थे भाई, करो सॉल्व। क्या आंसर है भाई? ए बी सी डी, जल्दी, B C B C D C C C C C C C C C.
सी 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 बिल्कुल सही आंसर है भाई, सी ही आंसर है इसका, ठीक है। देखो ना यार, जितना भी वोल्टेज हो, जितना भी वोल्टेज लगाया गया है, बोले तो मान ले 220 वोल्ट लगाया गया है, देख जान से, मान ले 220 वोल्ट लगाया गया है ना, तो 220 का 220 पूरा ये नाप लेगा ना V3, V3 की वैल्यू क्या आएगी, V3 नापेगा भाई 220, और ये पूरा 220 इन दोनों पे पड़ा हुआ है, है ना, और वोल्टेज सीरीज में करती है डिवाइड, वोल्टेज सीरीज में करती है डिवाइड, यानी V1 प्लस V2 मिल करके 220 नापेंगे, हाँ कि ना, यानी V1 प्लस V2 जितना भी नापेंगे वो अपना V3 के बराबर होगा। V1 plus V2 is equal to V3, क्यों? क्योंकि सीरीज में वोल्टेज डिवाइड करती है। इतना छोटा सा इसका लॉजिक था। हरियाणा बोर्ड का एक क्वेश्चन था। ओडिशा, ओडिशा बोर्ड, हाँ भाई करना जरा, चलो मैं ही करता हूं इसको, इजी क्वेश्चन है बहुत। एक सिंगल इलेक्ट्रॉन है जिसका चेंज नहीं, चार्ज दिया हुआ है। If the current passing through a conducting wire इतना है, how many electrons would pass the wire in one hour, एक घंटा। आओ देखें क्या क्या दिया हुआ है। करंट दिया हुआ है पॉइंट थ्री टू एम्पियर, टाइम दिया हुआ है एक घंटा, है ना, आ, और, और क्या दिया है, चार्ज दिया हुआ है, ठीक है, ई की वैल्यू अपने को पता क्या होती है, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एन निकालना है आपने। देखो बेटा क्या करेंगे, देखो क्या करेंगे, I is equal to Q divide by T होता है, ये पता है ना अपने को, चार्ज ओवर टाइम, इसी को करंट बोलते हैं। और चार्ज को हम क्या लिख सकते हैं, एन ई लिख सकते हैं, N E, N E over T, है ना, ये लिख सकते हैं। अब सब चीजें अपने पास है, पुट करना है, आंसर निकालना है, putting the value finding the answer, कुछ नहीं है, सिंपल है बहुत। आई को पुट किया point three two is equal to N अपने को नहीं पता छोड़ दे, ई पता है कितना है 1.6 दिया ही हुआ, अच्छी बात है, इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, और डिवाइड में क्या है, डिवाइड में टाइम है, और टाइम एक घंटा है। हे भगवान, एक घंटा, एक घंटे का मतलब हो गया 3600 सेकंड, सेकंड के अंदर बात करनी होती है भाई, है ना, 3600 सेकंड आंसर करना पड़ेगा, क्योंकि बात जो करनी पड़ती है अपने को वो सेकंड्स में करनी पड़ती है, ठीक है। एक घंटे में 36 सेकंड होते हैं तो पता है ना, ओ भाई पता है कि नहीं, एक घंटे में 3600, हाँ 9 बजने वाले हैं यार, भाई साहब, भाई जल्दी करो भाई, संयम सर पिटाई कर देंगे, है ना। एन हो जाएगा पॉइंट थ्री टू, है ना, इंटू छत्तीस सौ अपॉन में वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटी, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, 72 कुछ आएगा ये तो, क्या ए आ रहा है कि सी आ रहा है, ए और सी में से कोई एक होगा, देखते हैं क्या आता है, चलो, है ना। ये पॉइंट हटाया, 100 नीचे आया, 100 नीचे आया, पॉइंट हटाया, 10 ऊपर आया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, एक जीरो से ये वाला जीरो भी कट गया, सोलह दूनी बत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर इंटू दस की पावर उन्नीस है, ऊपर जाके हो जाएगी 20, कूलम्ब, कूलम्ब नहीं, नंबर है ना, कुछ नहीं, नंबर के आगे कोई यूनिट नहीं, एन, ठीक है, 72 इंटू टेन की पावर 20। ओके जी, उड़ीसा वालों ए ऑप्शन सही है, एक कर भी रहे हैं बच्चे आंसर, ठीक है ना। कुछ नहीं था भाई, पॉइंट हटाया, 100 नीचे आया, पॉइंट हटाया, 10 ऊपर गया, 10 से काट दिया, 16 में 2 बत्तीस हो गया, 36 दूनी 72 हो गया, ये जीरो था, इस एक जीरो से जीरो कट गया, 19 ऊपर जाएगा 20 हो जाएगा, और 19 ऊपर जाएगा पॉजिटिव 19 हो जाएगा, एक और जीरो है तो 20 हो जाएगा, ठीक है। आंध्र प्रदेश ये तो रह गया था ना भाई, आंध्र प्रदेश तो रह गया था ना भाई, आंध्र प्रदेश को भी देखना पड़ेगा, है ना। बहुत इजी क्वेश्चन है, देखो आपको दिख रहा है, रिजल्टेंट रेजिस्टेंस आपने निकालनी है, ठीक है। 3 और 2 है, देखो 3 और 2 है, 3 और 2 है, ओए, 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 3 और 2 है, ऊपर करो मल्टीप्लाई नीचे करो ऐड, ऊपर करो मल्टीप्लाई नीचे करो ऐड, 6 ऊपर 5 नीचे, यही है ना, थ्री टू सिक्स ऊपर फाइव नीचे, और सिक्स बाय फाइव में आप 6 और जोड़ दो तो क्या हो जाएगा ये, सिक्स फाइव थर्टी, थर्टी सिक्स अपॉन फाइव, है ना। ये कितना आएगा, पांच सत्ते B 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 चल रहा होगा पीछे, है ना। देखा, बोला तो मैंने बी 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 कर रहे होगे तुम। 7.2। हाँ जी, एक और क्वेश्चन देखो, कितने रह गए भाई, अरे वाह, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। चलो, an electric iron draws a current of, कितना करंट इलेक्ट्रिक आयरन ड्रॉ कर रही है, 15 एम्पियर कर रही है, वोल्टेज कितनी है, 220 वोल्ट सप्लाई है, बहुत बढ़िया। What is the cost of using iron for 30 minutes every day for 15 दिन, 15 दिन के लिए यूज कर रहे हैं लेकिन आधे घंटे के लिए कर रहे हैं, 15 दिनों के लिए कर रहे हैं लेकिन आधे घंटे के लिए कर रहे हैं, है ना। तो टोटल हो गए 7.5 घंटे, है ना। 7.5 घंटों के लिए पूरे महीने में चलाई है, ठीक है, पूरे महीने में चलाई है। तो this is time, this is time 7.5 घंटे, ठीक है ना, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना। 15 दिनों के लिए चलाई है लेकिन आधे घंटे चलाई है। भाई रोज क्या प्रेस करता था भाई तू, इतना क्या आयरन यूज कर रहा है, 7.5 घंटे, ठीक है। ये इसका रनिंग आवर्स है, ठीक है ना, टोटल रनिंग आवर्स है इसके, पी आई है और टी है, ठीक है। तो एनर्जी निकाल लेनी चाहिए आप अपने को, बहुत हो चुका है। वी आई टी करके एनर्जी निकल जाएगी, कैसे, वी है 220, आई है 15 और टाइम है 7.5, ठीक है ना। ये जूल में आ जाएगा, ये जूल में आ जाएगा एनर्जी, ठीक है। और फिर इसको किलो वाट आवर में चेंज करना पड़ेगा, यही कर देता हूं ना। ये पावर देखो यार, देखो देखो आराम से देखो, कोई नहीं कोई नहीं, चिल। एनर्जी होता है पावर इनटू टाइम, है ना, एनर्जी होता है पावर इनटू टाइम, और पावर होता है वी आई, तो हो जाएगा वी आई टी, है ना। और ये जो वी आई है यानी ये 15 और जो बाई, अ, 220 है ये, है ना, ये 220 है, ये 15 है, ये आपको वाट में पावर देगा, लेकिन मेरे को चाहिए किलो वाट में, तो मैंने 1000 से डिवाइड भी यहीं कर दिया इसको, ताकि किसमें कन्वर्ट हो जाए, किलो वाट में कन्वर्ट हो जाए। और समय कितना है, समय है बारह, ओ, सॉरी पंद्रह बटा दो आर. किलोवाट आवर में मेरा आंसर निकल करके आ रहा है, है ना, किलोवाट आवर में आंसर निकल के आ रहा है। और बोल रहा है कि एक यूनिट का जो प्राइस है वो दो रुपये है, टू रुपीज प्राइस है, टू रुपीज पीपल, है ना। तो एक यूनिट का प्राइस जो है वो दो रुपए है, तो इस पूरे का कितना होगा, दो से और मल्टीप्लाई कर लो, टोटल कॉस्ट निकल के आ जाएगी, ये टोटल कॉस्ट निकल के आ जाएगी, ठीक है ना। कर दें, ये बहुत ज्यादा नहीं आ रही, ए, ए पुष्पा <laughs> बहुत ज्यादा नहीं आ रही है, देखो ना, करके देखो ना यार, हो जाएगा यार, हो जाएगा, तुम करो ना। पांच ये पंद्रह, ठीक है, फिर काटता हूं पांच चौक बीस, ठीक है, फिर काटता हूं ग्यारह, कोई दो मिस हो गया क्या, ninety nine divide by two, wow, लगभग कितना आएगा, पचास के आसपास आएगा, पचास रुपए। अरे मिल गया, मिल गया, मिल गया, फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव है ना, forty nine point five is the right answer bro, right answer bro. Last question of the year, of the month, the month तो अभी स्टार्ट हुआ है तुम्हारा, है ना, इस मंथ में बहुत कुछ आने वाला आपके लिए नया नया। देखो जरा, कह रहा तीन इक्वल रजिस्टर हैं, इसको आप खुद करो यार, तीन इक्वल रजिस्टर हैं, पहले तीनों को सीरीज में रखा गया, ठीक है ना, पहले तीनों को किसमें रखा गया, सीरीज में रखा गया, और मिलकर के पावर जो निकाली है वो दस वाट निकाली है, ठीक है। फिर कह रहा है कि इन्हीं तीनों को उठा करके मैं पैरेलल में रखूंगा, मेरी मर्जी, मैं उठा के इसमें रखूंगा, पैरेलल में रखूंगा। तो अब कितनी वोल्टेज ये अब कितनी पावर ये निकालेंगे, अब कितनी पावर ये निकालेंगे, ठीक है ना। तो लेट कर लो, लेट कर लो कि पहले पावर इसकी पी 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 है या आर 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 ले लो, रेजिस्टेंस आर आर आर। अब तो मजा आ गया तुमको, है फिल्म आ रही है आर आर आर, अब नहीं आ रही वैसे, है ना, आर आर आर, ठीक है। और दस वाट की ये लोग क्या दे रहे हैं, पावर दे रहे हैं, कब, जब इनको what will the power same parallel across the same source, पहले भी सेम सोर्स पर रखा था, यानी वी पर रखा था पहले, पहले भी वी पर रखा था, बाद में भी वी पर ही रखा है। एक बात का ध्यान देना बेटा, एक बात का ध्यान देना बेटा कि यहां पर जो वी है वो तीनों में डिवाइड होके जा रही है, है ना, वोल्टेज जो है वो तीनों में कम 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 जा रही है, V by three, V by three, V by three ऐसे जा रही है, ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखना। और यहां पर वी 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 जा रही है, इधर भी वी है, इधर भी वी है और इधर भी वी है, लेकिन यहां पर है V by three, V by three, V by three. अब सोचो क्या आंसर आएगा, करो जरा। केरला बोर्ड है ये, अच्छा मुझे नहीं पता होगा फिर।
मैं करूं? चलो मैं करता हूं, मैं करता हूं और इस सेशन को एंड भी करता हूं, ठीक है। देखो देखो टोटल आर निकाल ले बेटा, बहुत सिंपल है। टोटल आर निकाल ले, क्या आएगा? थ्री आर, है ना। वोल्टेज कितनी है? वी है, और पावर बोल रहा है दस वाट है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, है ना। टोटल आर थ्री है, टोटल वोल्टेज वी है और दस वाट की पावर दे रहा है। यहां पर अगर मैं टोटल आर निकालूं तो आता है आर बाय थ्री, है ना। वोल्टेज अभी भी वी है, तो पावर पूछ रहा है कितनी होगी। आओ देखो, आओ देखो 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 देखो, पावर होता है वी स्क्वायर बाय आर, है ना। ये फॉर्मूला देखा हुआ है ना, पावर का, पावर का, वोल्टेज का और रेजिस्टेंस का, ठीक है। तो मैं इसी को लगाने वाला हूं यहां पर, P is equal to V square by R को, ठीक है। P कितना है? दस, V V है और R कितना है? थ्री आर, ठीक है, थ्री आर, ओके। दूसरे केस में देखते हैं, दूसरे केस में क्या है, अपने को पता नहीं कितनी पावर है, P डैश ले लेता हूं इसको, ठीक है। V तो V तो V ही है, है ना, लेकिन यहां पर क्या है, V स्क्वायर बाय आर बटा तीन, ठीक है। तो V स्क्वायर निकाल लेते हैं यहां से, थर्टी आर आ जाएगा, है ना। तो मैं यहां पर थर्टी आर रख लेता हूं, ठीक है। थर्टी आर अपॉन में आर बटा तीन, तीन ऊपर जाएगा, तीन तीन नौ नब्बे आ जाएगा, आर से आर कट गया, नाइन्टी वॉट आंसर है इसका। कुछ नहीं किया भाई, एक जगह से वोल्टेज निकाली दूसरे में पुट कर दी, एक जगह से वोल्टेज निकाली दूसरे में पुट कर दी, नब्बे आंसर आ गया, पावर आ गई नब्बे वाट, ठीक है जी, नब्बे वाट आंसर आ गया, ठीक है। मैच कर लो जरा, अपने अपने आंसर मैच कर लो। जन्मदिन नहीं है मेरा, पहली बता रहा हूं, जन्मदिन विश करते रहते हो, क्या मतलब है, होगा तब करियो, ठीक है। फिर से समझाऊं क्या, सीरीज में आर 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 जुड़ करके थ्री आर, वोल्टेज भी है, पावर ऐसे में दस है, आर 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 पैरेलल है यहां पर, तो आर बाई थ्री हो जाएगा नेट रेजिस्टेंस, नेट वोल्टेज अभी भी वी है, पावर आपको नहीं पता। दोनों बारी के लिए फॉर्मूला लगा दिया मैंने, पहले पहली बारी के लिए फिर दूसरी बारी के लिए, है ना। और मैच करने के लिए वोल्टेज ही ऐसी चीजों में मैच हो रही है, है ना, वोल्टेज ऐसी चीजों में मैच हो रही है, तो वी स्क्वायर में परेशानी कम है, तो मैंने वी स्क्वायर निकाल लिया, खेचल कम है क्योंकि थ्री आर जाएगा, थर्टी आर आ जाएगा वी स्क्वायर, और उस वी स्क्वायर को उठा करके मैंने यहां पुट कर दिया, आर बाय थ्री नीचे तीन ऊपर जाएगा, तीन तीन नौ, आर से आर कट जाएगा, आर से आर कट जाएगा और पावर आ जाएगी नब्बे वाट, वाट लग जाएगी अगर तुमसे पावर नहीं निकली बेटा तो, ठीक है ना। तो यार आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू की स्लाइड याद नहीं रही शायद उनको डालनी, ठीक है ना। तो ये रहा आपके लिए थैंक यू, ओके। और अगली बार मिलते हैं हम लोग मैग्नेटिज्म के पीवाईक्यूज के साथ, ठीक है ना। ओके, टेक केयर, टाटा।
बाय बाय, है ना? अभी करूंगा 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 करूंगा। अरे कहाँ चला गया, बाय बाय। ठीक है, ओके जी, मिले फिर next time. <laughs> Thank you slide नहीं आ पाई यार, कोई बात नहीं, अपने ऐसी बना दी, खुद से बना दी थैंक यू स्लाइड, ठीक है ना। मिले फिर अगली बार। हम्म, और सब सही है, बढ़िया सब, बहुत टाइम बाद आज यूट्यूब पे बच्चे मिल रहे हैं। हो गया तैयारी बढ़िया से हो गई, कॉन्फिडेंस कुछ बूस्ट हुआ नहीं हुआ ये बताओ पहले। फालतू की बातें करते रहते हो, शादी हो गई, ये हो गई, वो हो गई, anniversary, birthday wish, session end ही कर दो इससे अच्छा तो भाई। ये बताओ कि सेशन के बाद कैसा लग रहा है आप लोगों को, है चक्कर वक्कर आ रहे हैं कि मतलब नींद आ रही है कि भाई बुरा लग रहा है कि सर ये तो ये भी नहीं आता था हमको तो, है ऐसी अंदर से कोई बेइज्जती से महसूस हो रही है कि क्या हो रहा है, मतलब ये तो बताओ ना यार। <laughs> नहीं होगा, नहीं होगा भाई, नहीं होगा। WARRIOR हो तुम, तुम लड़ाके हो, लड़ाके, जंगी हो जंगी, <laughs> WARRIOR हो तुम, है ना, कबूतर <laughs> कबूतर कहीं के, तुम्हें क्या डर, तुम्हें क्या डर भाई, है ना। ऐसा है कि ये पीवाईक्यू का लेवल था जो कि आपने देख लिया और मैंने आपके सामने सच्चाई रखनी थी, ठीक है ना। मैंने आपके सामने, मैंने पढ़ा दिया ऑलरेडी ELECTRICITY, उड़ान में पढ़ा दिया, WARRIOR में पढ़ा दिया, तीन तीन बार, चार चार बार, है ना। तो इसीलिए आपके सामने बस मैंने ये रखना था कि भाई तुम कहाँ हो और बोर्ड कहाँ है, मैच कर लो। तुम यहां हो, बोर्ड यहां है तो ऊपर आ जाओ, तुम यहां हो तो यहीं रहना, नीचे मत आना, <laughs> ठीक है। लेकिन हाँ, डिस्क्रिप्टिव की तैयारी आप लोगों को करनी है, बहुत बहुत जरूरी है। डिस्क्रिप्टिव मतलब होता है लिखने की तैयारी आपको करनी है, तो लिखो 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 लिखो, जितना हुआ उतना लिखो, ठीक है, ओके। और PW का नाम रोशन करना, ठीक है ना। अब तुम जा भी नहीं रहे हो, उतना ही बने हुए हो क्या, जाओ ना घर जाओ। हाँ कुछ क्वेश्चन थे, कुछ क्वेश्चन थे आड़े टेढ़े होते हैं, मिलेंगे वो तो यार, ऐसा नहीं है कि सारी हलवा होंगे, है ना, कुछ तो मिलेंगे अच्छे क्वेश्चन भी, ठीक है। तो अपना पास अभी 9 मिनट है घर पहुंचने के लिए, फिर संयम सर के साथ लाइव जाना है, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर अगली बार, तब तक के लिए take care, tata, bye bye.